जिनके धर्म ने तोड़ दिया अधर्म का हैंका का था उस रगुनंदन की योग युगांतर से जीवित और जगरित ये कहानी है रामायन की राम मनुष्यता का ये दुर्भाग ये रहा है कि कई बार शक्तियां अशुब के हाथों में गई है कल्यां इसी में है कि शक्तियां शुब के हाथ में जाए आप अयोध्या के विवराज हैं एक संकेत करेंगे तो सारी सेना आपके साथ लड़ेगी ये मर्यादा के बिरुद्ध है तो क्या मर्यादा आपको भावी मा के प्रानों से भी अधिक प्रिया है कि जानकी में मेरे प्राण बस्ते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी अधिक प्री है कि अपनी शक्ति पैचानों बजरंग जो तुम कर सकते हो और कोई नहीं कर कि राघव ने मुझे पाने के लिए शिवतनुष तोड़ा था अब उन्हीं रावन का घमन तोड़ना होगा कि अथांग महासागर के गर्भ में बीनों लोक में सबसे बल्शाली महावीर हनुमान का रक्त रतन सहस्त्र वर्षों से प्रतीक शामिर है आज मेरे लिए मत लड़ना उस दिन के लिए लड़ना जब इतिहास में तुम्हारा नाम पढ़कर सम्मान से सर जुग जाएंगे लड़ोगे वागे बड़ो और गार्दो एहंकार की छाती में विजय का भगवा दिना अजन से नहीं करम से छोटे अबडे होते हैं है तुम्ला धूह रहू ब्रह्मान में जो भी पाने लाएके तू पाच चुका है फिर भी तू राक्षजी है लक्ष्मी को पाले नारायन हो जाएगा रागहों ने मुझे पाने के लिए सुधनुस तोड़ा था अब उन्हें रावण का घमन टोड़ना हो गया रामभक्त हनुमान के सामने जानके द्वारा कहा गया समवाध ही आद पुरुष की कहानी का सेंट्रल थीम है बजपन से हम रामाड और रामलिलाओ में रागहों द्वारा अन्याय पर न्याय की जीतवाली इस महान गाथा को देखते सुनते और पढ़ते आये हैं ताना जी के लिए राष्टरी पुरुषकार पाच के ओमराओत ने निसंदे आज की जनरेशन के लिए इस महाकावी को भब भिजकल पर बड़े पर साकार किया है मगर वो या समझने में चूग गए की दसकों से हम जिस रामाड को देखने सुनने के आदी हैं उसकी एक बहुत ही मजबूत छबी हमारे दिलों में बचती है ऐसे में उस छबी के साथ एक्सपरिमेंट में साओधानी बरतना जरूरी है कहानी की सुरुआत महरिश बालमीक की रामाड की तरज़ पर ही होती है जहां राम सिया राम गीत के माध्यम से बैकड्रॉप में राम और सीता का बिवाह कै कैई दोरा राजा दसरस से तीन वचन की मांग, राम, सीता, लचमण का बनवास, छोटे भाई भरत दोरा बड़े भाई की पादुगाएं ले जाना जैसे परसंग दर्साए गए हैं राजा यानि परभास अपने पतनी जानकी यानि कृति सिनन और सेस यानि सनी सिंग के साथ पिता के दिये गए वचनों का पलन करने के लिए वनवास काट रहे हैं उधर लंका में रावण की बहन अपनी कटी हुई नाक लेकर भाई लंका पती रावण यानि सैफली खान के पाह जाकर बिलाप करती है वा भाई को प्रतिसोध के लिए ब्रमांट की सरबादिक सुन्दरी जानकी को अपरहत कर लाने को उकसाती है जंगल में जानकी को एक स्रोड मरग दिखाए देता है जिसे पाने के लिए वा लालाई थे जानकी की इच्छा को पुरा करने के लिए रागो स्रोड मरग के पीछे डोड़ते हैं इस बास से अंजान है कि वा महज रावड का एक छलावा है से इसको अपने भाई रागो की मदद की गुहार सुनाई देती है वा जानकी को लचमर रेखा पार ना करने की हिदायत देकर रागो की साहता के लिए निकल पड़ता है और इधर रावड भिच्छा लेने के बहाने सादू का धारड करके सीता को हर ले जाता है बस उसके बार रागो दोरा सुग्रियो और हनमान की मदद से लंकेश का संहार ही कहानी का क्लाइमेक्स है इसके बीज में जटायू रावड का युद्ध, सबरी के बेर, बाली सुग्रियो का मल युद्ध, रामसितू का बनना, हनमान दोरा संजिवनी बोटी का लाना, इंदरजीत और मेगनन वद जैसे परसंगों को भी समेटा गया है आद पर उसके फ़र्ष्ट लुकों काफे अलोचनाओ का सामना करना पड़ा था, और उसके बाद उसमें काफे बदलाओ किये गए, मगर मूल चीजे ज़स्कितस रह गई, इसमें कोई दोराय नहीं है कि बीफेक्स के मामले में फिल्म एक विजूल ट्रेट साबित होती है, मगर सीजी आई की खामिया रह गई, टू डी में बीफेक्स और सीजी आई का काम पर भावसाली नहीं है, जबकि 3D में अदमदार है, सबसे बड़ी दिक्कत आती है स्क्रीन पिले और डालॉग्स में, मनोज मतंसर के लिखे डालॉग में, जहां रागह और रावड के चरित उपहास का पातर बन जाते हैं, निर्देसे कोमराउत ने इसे माडन लुक देने के लिए रावड की लंका को ग्रेई स्कॉसल लुक दिया है, जो रावड की सोने की चमचमाती लंका के विपरित हैरी पाटर या गेम आप थ्रोंस के किले की तरह दिखते हैं, फिलम का 3 मेगानाद वल जिसे रामाड के कई परसंगों को छोड़ दिया है, बाली और सुग्रू के वानरो का बिसुद रूप दिया है, तो रावड के लुक कास्ट्यूम्स और उसके सस्त्रों को कुछ ज़्यादा ही मोडनाइज कर दिया गया है, रावड को एक पिसाद जैसे तलधारा सुनने में अच्छे लगते हैं, एक्टिंग के मामले में परभास ने रागो को सीमित और मर्यादा प्रिप्सोतम राम के रूप में ने भाया है, रावड के रूप में सैफली खान खोब जचते हैं, मगर डिश्टल टेकनीक से उनकी कद काट को कुछ ज़्यादा जिसके लेले समर्ग पहचाने जाते हैं, बजरंग के रूप में देवदत ने अपनी सरित्र किसान नयाय किया है, इंदरजीत की भूमका में वसल सेट को अच्छा खासा स्क्रीन स्पेस मिला है, जिससे उन्होंने खुप सूर्ती से निभाया है, मंदोदरी के किरदार में स अच्छान महच्छ दो सीन में निजराती हैं, कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, आग भी तेरे बाप की, तो चलेगी भी तेरे बाप की, ये ओडालाग हैं जो हनमार रामण पुट्र मेगनात से कहते हैं, वही एक जिगा हनमार लंका लगाने की बात कहते हैं, तो धाकडा सुरू उनसे कहता है कि क्या ये तेरी बुवा का बगीचा है तो अपनी जान से हाथ धोएगा जो आप मैं हनमान जी कहते हैं और मैं धकडा के धोओंगा अब हनमान जी ऐसे डालाग बोलेंगे तो हाल में शीटिया उस वक्त जरूर बच जाएं मगर धीरे धीरे अहसास होगा कि आप जो उमीद लेकर आये थे वो उमीद पूरी नहीं होगी फिल्म के डालॉग मनोज मतंसर ने लिखे हैं और वो इस मेज के लिए जिम्मेदार हैं फिल्म में दिखाया गया है कि रागह अपनी पतनी जानकी और भाई सेस के साथ जंगल में वर्वास काट रहे हैं सुन नखा की नाक में सेस ने बार चला दिया है राम सुन नफा के आगे हाँद जोड़ते हैं और शुन नफा लंकेश को जानकी की खुशूर्ती के बारे में बताती है जानकी का अप्रहड सबरी के बेर रागहो बिजरंग का मिलन समुंदर सेत्यू से होती है फिल नाम सिया राम गाना और राउड का सिव जी के लिए गया गया गाना ये कुछ सीन आपके राउंटे खड़े करने में कामयाब होते हैं मगर फिल्म में इतनी दिखते हैं कि आप चाहा कर भी फिल्म से खुद को अटेच नहीं कर पाएंगे पहली बात तो फिल्म में परचलित नाम ना इस्तमाल करते उसके दूसरी नामों का इस्तमाल किया गया है लचमर को सेस कहने का क्या आउचित था वही राम सिता में जो बात है वो रागह और जानकी के साथ नहीं आती बेगनाद को इंदरजीत राउड को लंकेस कहे कर ही हर जिगे संबोदित किया गया है जटा जब मंदिरा पीते हुए मंदुद्री से बात करती हैं तब ऐसा लगता है कि काकलेट पार्टी की दो महिलाएं बात कर रही है इतना इनहीं राउड की हाई फाई लंका में लिप्ट भी है फिल्म में ऐसे भी सीन है जो ना बालमिकी की रामाड में हैं और ना तुलसिदास की रामचरित मानस में लचमर जब मुर्शित होते हैं तो हम सब ही को बता है कि बद सुसेड को बलाए जाता है मगर इस फिल्म में संजीवनी के बारे में ना सिर्फ भीवीशड की पतनी बताती है बलकि इलाज भी वही करती है रामाड के एक एक सीन से लोगों की भावनाई ज लही है पूरी फिल्म किसी एनिमेशन फिल्म जैसे लगती है जिसमें बेफेक्ष की क्वाल्टी भी खराब है हनमान जी का राम को पीट पर बिठा कर उड़ान रामड का वद मेगनात और कुमकर का वद ये सारे सुकन साब को सिर्फ और सिर्फ निरास करेंगे अगर आप ब अठिन समय में भी सहज रहना सरल बने रहना उससे भी दुशकर है विशेशकार तब जब पिता राजा रहा हो भाई हर बात मानने को तयार रहता हो और पतनी का सुक इसी में हो कि वह वही रहे जहां पती की छाया रहे रामकथा मनुस्य को सहज होना सिखाती है ये यह भीग सिखाती है कि तमाम धन समपत सुख ऐसरी आद पाकर भी सरल बने रहना हो तो इसकी कुझी कहा है कुझी है समद्रसी इच्छा कचना ही हर सोक भय नहीं मनमा ही लेकिन सिनेमा को अब सरलता की मुडेर भी हांसल नहीं है वह इसी मुडेर पर बैठा कुवा बन चुगा है जिस वाली एक ऐसी ही आवाज है जो राम सिता लचमर हनमान और रावड की कहानी नहीं है ये कहानी उन्होंने रागव जान की सेस बजरंग और लंकेस की बुनी है इंट्रोल तक ही फिल्म सुन्दर कांड पार कर जाती है और उसके बाद का लंका कांड अपने आप में किसी राम की सौमिता की जलक वही से निकली तेलगू में बनी राम कथा में राम मौचो के सान नजर आये और अब तेलगू के तथाकतित सुपर हीरो सितारे परभाज जब अपनी नई फिल्म के साथ सिनेमा घरों तक पहुंचे हैं तो आप मौचो वाले राम ही बनी हैं राम को जिस दिन राजा बनना था उसका मौहूरत नचत्रों की गर्णाय करके ही निकाला गया गुरू बिसिष्ट जैसे ग्यानी ने मौहूरत निकाला लेकिन वहीं मौहूरत राजा दसरत के मरड और राम के वनवास का कारण बना राम कथा ऐसी ही छोड़ी छोड़ी अन्भूति में दिखती हैं कभी सबरी के जूटे बेर में तो कभी राम और हन्मान के मिलन में दुसमन सेना में आकर मरड़ासन की इच किस्सा करने वाले सुसेड बैद का परसंग बिस्तार में देखे तो बड़े समाजिक परभावाला है लेकिन जिस समाजिक समरस्ता का पार्ट राम पढ़ाया वह यहां उसके प्राकर्मी परचार के परचपंच में खो गये हैं फिल्म आदपुरस में राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बचते हैं लेकिन मर्यादा मुझे प्राणों से भी प्यारी है ये तो बस एक लाइन का परसंग है राम को मर्यादा पुरसोत्त सिद्ध करने का जहां वह रामट से युद्ध करने के लिए अध्धा की सेना नहीं चाहते हैं लेकिर राम कथा के ऐसे धेरों परसंग है जो त्रेता युग में पुरसोत्तम को आधिपुरुस बताय जाने का फिलम बनाने वालों का दावा मजबूत करने में उनकी मदद कर सक चोटा भाई जब हमेशा भाभी मा की सेवा और रच्छा में हित्यत पर रहता है तो ऐसे में बड़ा भाई अपनी पतनी के सार्रोमानी होने का समय भी निकाल पाएगा सोचना मुश्किल है लेकिन फिलम टी स्रीज की है तो अरजी सिंग का गाना होना ही है और गाना होना है तो फिर कबीर सिंगो या रागो फिलम बनाने वालों का क्या फरक पड़ता है संगीत और इसके गीतों के साथ ही इसके समवाद भी फिलम आदपुरुस की बड़ी बिफलता है इस तरह की कथाओं के लेखन में जो सहस्ता और सुरलता बिचारों को चाहिए वा इसके उतने इसमें कोई खास फिर बदल नहीं किया है टीजर में दिखे सारे ग्राफिक्स सारे इस्पिसल एफेक्ट और सारे किरदार हुब हो यहां उपस्तित हैं इस चक्कर में फिलम भी जरूरत से ज्यादा कहीं लंबी हो गई है प्रभास कृति सेनन और सनी सिंग स्टार फि लोगों को दिखेगी हुआ है फिलम में जानकी बनी करती सेनन उनके चेहरे पर जो भी करतिम प्रयोग हो चुके हैं उन्होंने उनके चेहरे की स्वमिता हर ली है होट और नाक उनके तीखे बनाए गए हैं और मिथला की राशकुमारी के जिस सौंधर को देख राम जेसा ओज है और ना राम जेसा तेज और ना ही राम जैसा परताब वहां पुरी फिल्म में बाहबली की तीसरी संस्क्रण ही ज़्यादा नजराए हैं मंगल भवन मंगल हारी दर्बह सुदसरत अजर विहारी राम सीया राम जैजै राम राम रहमार की चौपाई के साथ एक सांदार जलक दिखाई गई है। इसके साथ ही पहले कभी नहीं देखे गए बीफेक्स और इस्पिसल बिजूल एफेक्ट के जरिये भारती सब्विता के तिहास की सबसे महान गाता रामाड को सिनेमाई साधर संधान जल्द दी गई है। हर किरदार को नहीं सिरे से बहुत बारिकी से गढ़ा गया है जो कि धानमिक भाउनाओं के अनकूल लगता है। फिलमाद पुरिस के तीन मिनट उननी सिकंड का ट्रेलर भगवान हरुन की आवाज के साथ सुरू होता है। इस किरदार को मराठी अबनेता देव दतनाक ने किया हैं एक कहानी है मेरे प्रभु स्री राम की उनकी जो मानों से भगवान बन गए जिनका जीवन था मर्यादा का उतसो राम था रागो जिनके धरम ने तोड़ दिया अधरम का हैंकार गाथा उस रगुनंदंद की यूग यूगांतर से जीवित और जागरत ते एक कहानी है र जलग दिखाई जाती है फिल्मे अबनेतरी कृतिसिनन ने सीता जी और अबनेता सनी सिंग निजर ने लशमड का किरदार किया है इसके बार रामड का करदार कर रहा अबनेता साइफली खान की आवाज गूंचती है वो कहते हैं भिच्छा भिच्छा देही भिच्छा ये रामड का सबसे अहम सीन है जब रामड सीता हरड यानि किड्रनैप करता है इसके लिए मायावी हरड का सहरा लेता है ये घटना रामड में राम और रामड के बीच युद्ध का आधार है यहां रामड बने साइफली खान की जछलग दिखाई जाती है उनके किरदार में बहुत सुधार किया गया है वरना टीजर में हाली बुड के किसी बिलन की तरह उनको दिखाय गया था लंबे बाल और दाड़ी के साथ माथे पर लाल टी का लगाए साधू के वेस में वो सम्मोहित करते हैं इसके बास सिता हरड और रावड जटाई युद्ध की एक छोटी सी जलग दिखाय जाती है असोक वाटिका में निरास बैटी सिताजी की जलग भाव करने वाली है ट्रेलर के अगले फ्रेम में सिरी राम और सिताजी के बीच के अद्भूत प्रेम को दिखाया गया है अभी तक रामार पर जितने भी सीरियल या फिल में बनी हैं उनमें प्रेम पच्छ पर कभी इतने बिस्तार से परकास्ट नहीं डाला गया है और मरौत ने इस पच्छ को सामिल करके साहस का काम किया है क्योंकि सिरी राम को तो लोग मर्यादा पुरसोत तम मानते हैं सीता हरड के बाद प्रभु सिरी राम परेसान है उनको पता चल चुका है कि रामर नहीं ये दूस्सा हस किया है उनके साथ अपनी सेना भिजने और युद्ध करने के लिए कई राज्यों के राजा आफर करते हैं लेकिन वे इससे मर्यादा के बिर्ध मानते हैं लेश्मर कहते हैं कि क्या उनको मर्यादा उनकी भावी मा के प्राणों से भी ज्यादा प्रिय है इस पर सिरी राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बचते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी ज्यादा प्रिय है इसके बाद भगवान सिरी राम के नाम का जै घोस होता है तेरे ही भरोसे हैं हम, तेरे ही सहारे, दुविदा की घड़ी में मन तुझको ही पुकारे तेरे ही बल से हैं बल हमारा, तू ही करेगा मंगल हमारा मंतरों से बढ़कर तेरा नाम जैसरी राम, जैसरी राम, राजा राम, जैसरी राम, राजा राम सबरी और राम के मिलन के अदभुद छड़ को भी ट्रेलर में सामिल किया गया है रामाड में इस मिलन के जरिये समाजिक समानता का संदेज दिया गया था फिल्म में भी स्रीराम सबरी से कहते हैं हम जनम से नहीं करम से छोटे या बड़े होते हैं फिल्म के ट्रेलर के अगले फ्रेम में युद्ध की तैयारियों के सीन दिखाया जाते हैं पहले सीन में हर्मान जी की सक्ती से परशे करा जाता है उनको संजीवनी के लिए परवत उठाय उड़ते हुए दिखाया जाता है इसके बाद जंगल के जानवरों से बनी से न दिखाया जाती है इसमें बंदर और भालू सामिल हैं अंगत को सिरीराम के दूद के रूम में सिरीलंका जाते दिखाया जाता है वो मतसिता से मिलते हैं जहां ओ कहती हैं रागों ने मुझे पाने के लिए सिवधनश तोड़ा था अब उन्हें रावण का घमंट टोड़ना होगा अंगत को लंका दहन करते हुए भी दिखाये गया है गाड़ दो अहिंकार की छाती में बिजे भगवा धज स्री राम के इस युद्ध का बिगल बच जाता है राम की सेना लंका पर चड़ाई कर देती है बुराई पर अच्छाई की जीद के लिए हुई इस लड़ाई को सिरी राम और उनकी सेना ने लड़ा था उसका जो भी संदेश था उसे फिल में पूरी तरह दिखाने की कोशिस की गई है इसक कहना अतिसोक्ति नहीं होगा भगवान राम की बिभिन भावनाओं को चितरित करने के लिए परियुकत भासा और सब्दों का चेहन साधानी से किया गया है जब वा क्रोधित होते हैं बिनम्र होते हैं प्यार करते हैं तो हर समवाद उनके बिक्तित का एक अलग पच्छ सब्द सरद की आवाज और प्रभास का ओरा इसे भभी बना रहा है बाहुबली के बाद दूसरी बार सरद पायन इंडिया सोपस्टार प्रभास के लिए अपनी आवाज दे रहे हैं निश्चित तोर पर इसका फायदा मिलने वाला है सबसे बड़ी बात इस फिल्म के मेकर् दो लिये हैं इसकी भभीता बड़े परदे अधिक दिखती है खासकर 3D में इसका इफेक्ट अलग ही नजर आने वाला है प्रभास के मचा ओंटेट फिल्म आदपरुस का ट्रेलर रिलिज हो गया है इसमें भगवान सरी राम के रोल में दिखेंगे करती सेनन सिता के रोल मे पहले से काफी चर्चा है ट्रेलर को सोसल मेडिया पर अच्छा रिस्पांस मिल रहा है ये फिल्म 16 जून को सिनेमा घरों में रिलिज होगी राम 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 की गूंच के साथ वह पल आ ही गया जिसका मोबी लबर्स को बेसबरी से इंतिजार था बाहुबले एक्टर प्रभा और सैफली खान रावड के रोल में दिखेंगे ट्रेलर को सोसल मेडिया पर सांधार रिस्पांस मिल रहा है ट्रेलर को देखने के बाद फैंस जैसरी राम जैसरी राम के नारे लगा रहे हैं प्रभास फैंस ने अभी से फिल्म को सुपर डुपर हिट बता दिया है उनके मत मान अपने रागों का गुडगान कर रहे हैं वो एपने प्रभू सिरी राम की कहानी बताते हैं फिल्म में उस रगुनंदर की गाता दिखाई जाएगी जो मानों से भगवान बन गए जिनका जीवन मर्यादा का उत्साह था जिसके धरम ने अधरम का अहिंकार दोड़ा ट्रे तके प्रेम उनके वनमास के अलावा राम का लंका जाकर सिता को वापस लाने की कहानी दिखाई जाएगी राम राओड युद्ध के कुछ सीन दिखे हैं क्योंकि टीजर रिलीज के बार रावड बने साइप के लुक पर हंगाम हुआ था इसलिए मेकशने टेलर में उनके ल करती की जोड़ी बनी है परदे पर उनकी फ्रेस पेरिंग देखने को मिलेगी दोनों साथ में अच्छे दिख रहे हैं तभी मीडिया में उनके लिंग अप्स की भी खबरे हैं और हाला कि परभास करती दोनों ने अफैर की खबरों को गलत बताया है आदपुरुष का जब स के बाद मोवी में बेफैक्स की घटिया क्वाल्टी को लोगों ने आडे हांथों में लिया इंटरनेट पर धेरो मेम्स हुआ रहे हैं लोगों की खराप पृतिकरिया के आदपुरुष ट्रेलर में दिखाया गया है कि फिल्म की कहानी रामारे पर बेश्ट है भगवान रा जैसे हैं कि आपको रोंग टेक खड़े हो जाएंगे कुछ और चेंजर किये गए हैं जैसे सीता यानि करती सैनन की मांग में सिंदूर नजरा रहा है सबके कपड़े भी पहले से काफी अलग हैं यह बदलाव इसलिए हुए हैं क्योंकि इससे पहले जब टीजर फिल्म का ट पुरुस में परभास कृती सेनन, सैपली खान, सनी सिंग और वसल सेठ ने अहम भूमकाय निभाई हैं यह मूबी 16 जून 2013 को थेटर्स में 3D में वर्ल्ड वाइट रिलीज हो रही है आप इसे हिंदी के लावा तेलगू, तमिल, कन्नड और मलयालम भासा में भी देख सकते ह परभास की इस फिल्म की एनाउसमेंट साल 2020 के एक अफेसियल मोशन पोस्टर के जरिये हुई थी, इसका म्यूजिक अजय अतुल ने तयार किया है, फिल्म का वज़र 700 क्रोड रुपे से ज्यादा बताया जा रहा है, जो अब तक की सबसे महेंगी इंडियन मूबी है, जब स 11 अगस 2022 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन आमिर खान की लाल सिंग जड़ा की वज़े से इसे पोस्ट पॉन कर दिया गया था, इसके बाद विज्वल एफेक्ट पर फिर से काम करने के लिए इसकी रिलीज में तनी देरी हो गई, आदपुरुस हाल ही में परभास की फिल्म आदपुरुस के टीजर के आने के बाद से सब्द बहुत चर्चा में है, कहीं सैफली खान को रावड बनाये गए, कहीं हिंदू देवी देवताओं के पहिनावे सहित कई बातों के लेकर फिल्म बिवादों में फश्ती ने जरा रही है, दरसे कहीं रावड की दाढ़ी, कह रावड के हेरिस्टाइल तो कहीं, रावड के बिमान पुस्पक को लेकर जम कर इसकी निंदा कर रहे हैं, लगबग 500 करोल लागत के इस फिल्म में भारी बेफेक्स का इस्तिमाल किया गया है, जो कि लोगों को आकर सित नहीं कर पा रहा है, इतने भारी बेफेक्स के इस्ति दो आदी और पुरुस से मिलकर बना है, आदी पुरुस मोल पुरुस को कहा जाता है, सबसे पहला पुरुस किसी वंस्या समराज की पहली कड़ी को आदी पुरुस कहा जाता है, जिससे किसी वंस्या सुरुआत होती है, इसका दूसरा आर्थ परमे स्वर से भी होता है, क्यो उनको मर्यादा पुरुसो तम दिखाया गया है जिसका मतलब होता है अपनी मर्यादा में रहने वाला और पुरुसो में सबसे उत्तम पुरुस स्री राम को एक आदर्स पुरुस के रूम में देखा जाता है पुरुसों में सबसे उत्तम पुरुस स्री राम जी को ही कहा गया है लेकिन फिल्म में राम जी के युद्धा पच्छकु दर्शाय गया है फिल्म के निर्देशक ओमराऊद का कहना है की पूरी रामैड को फिल्म में तीन घंटे में दर्शाना असंभ हो था इसलिए सिताहरड से लेकर रावड वद्तक का कांड ही इसमें चित्रित किया गया है फिल्म अगले साल 12 जनुवरी को रिलीज होने वाली थी रागों ने मुझे पाने के लिए सुधनुस तोड़ा था अब उन्हें रावड का घमन टोड़ना होगा रामभक्त हनवान के सामने जानके द्वारा कहा गया समवाध ही आद पुरुष की कहानी का सेंट्रल थीम है बजपन से हम रामाड और रामलिलाओ में रागों द्वारा अन्याय पर न्याय की जीतवाली इस महान गाथा को देखते सुनते और पढ़ते आये हैं ताना जी के लिए राष्टरी पुरुषकार पाच के ओमराओत ने निसंदे आज की जनरेशन के लिए इस महाकावी को भब हिसकल पर बड़े पर साकार किया है मगर वो या समझने में चूग गए की दसकों से हम जिस रामाड को देखने सुनने के आदी हैं उसकी एक बहुत ही मजबूत छबी हमारे दिलों में बचती है ऐसे में उस छबी के साथ एक्सपरिमेंट में साओधानी बरतना जरूरी है कहानी की सुरुवात महरिस बालमीक की रामाड की तरज पर ही होती है जहां राम सिया राम गीत के माध्यम से बैकड्राब में राम और सीता का बिवाह कई कई दोरा राजा दसरस से तीन वचन की मांग, राम, सीता, लश्मर का बनवास, छोटे भाई भरत दोरा बड़े भाई की पादुगाएं ले जाना जैसे परसंग दर्साए गए हैं राजो यानि परभास अपने पतनी जानकी यानि कृति सिनन और सेश यानि सनी सिंग के साथ पिता के दिये गए वचनों का पलन करने के लिए वनवास काट रहे हैं उधर लंका में रावण की बहन अपनी कटी हुई नाक लेकर भाई लंका पती रावण यानि सैफली खान के पाह जाकर बिलाप करती है वा भाई को प्रतिसोध के लिए ब्रमांट की सरबादिक सुन्दरी जानकी को अपरहत कर लाने को उकसाती है जंगल में जानकी को एक सुड़ मरग दिखाए देता है जिसे पाने के लिए वा लालाई थे जानकी की इच्छा को पुरा करने के लिए रागो सुड़ मरग के पीछे डोड़ते हैं इस बास से अंजान है कि वा महज रावण का एक छलावा है से इसको अपने भाई रागो की मदद की गुहार सुनाई देती है वा जानकी को लचमर रेखा पार ना करने की हिदायत देकर रागो की साहता के लिए निकल पड़ता है और इधर रावण भिच्छा लेने के बहाने सादू का धारड करके सीता को हर ले जाता है बस उसके बार रागो दोरा सुग्रियो और हनमान की मदद से लंकेश का संहार ही कहानी का क्लाइमेक्स है इसके बीज में जटायू रावण का युद्ध, सबरी के बेर, बाली सुग्रियो का मल युद्ध, रामसेतू का बनना, हनमान दोरा संजिवनी बोटी का लाना, इंदरजीत और मेगनन वद जैसे परसंगो को भी समेटा गया है आद पर उसके फ़र्ष्ट लुको काफे अलोचनाओ का सामना करना पड़ा था, और उसके बाद उसमें काफे बदलाव किये गए, मगर मूल चीजे ज़स्ट की तस रह गई, इसमें कोई दोराय नहीं है कि बीफेक्स के मामले में फिल्म एक विजूल ट्रेट साबित होती ह मगर सीजी आई की खामिया रह गई, 2D में बीफेक्स और सीजी आई का काम पर भावसाली नहीं है, जबकि 3D में अदमदार है, सबसे बड़ी दिक्कत आती है स्क्रीन पिले और डालॉग्स में, मनोज मतंसर के लिखे डालॉग में, जहां रागह और राउड के चरित्र समर हिंदी जैसे जानकी में मेरे प्राण बचते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी प्यारी है बोलते नजर आते हैं, वहीं दूसरी और बजरंग यानि देवदत और इंदरजीत यानि वतसल सेथ, तेरी बाप की जलेबी, बुआ का बगिच्चा समझाय क्या, ज आप थ्रोंस के किले की तरह दिखते हैं, फिल्म का तीन गंटे का रुन टाइम तब और खलने लगता है जब सिकंड हाम में कहानी सिर्फ बी एफेक्स से सजे राम रावड के युद्ध में सिमट कर रहे जाती है, हाला कि इंट्रोल से पहले कहानी विज्वल एफेक्ट के स साथ अच्छी लगती है, डारेक्टर ने अहिलिया मेगानाद वद जिसे रामाड के कई परसंगों को छोड़ दिया है, बाली और सुग्रू के वानरो का विसुद रूप दिया है, तो रावड के लुग कास्ट्यूम्स और उसके सस्त्रों को कुछ ज्यादा ही मोडनाइज कर दिया गया है, रावड को एक पिसाद जैसे जियो की सवारी करते दिखाया गया है, उसके अस्त सस्तर गेम आप थ्रॉंस की याद दिलाते हैं, संचित अंकित बलहरा का विर्गराण डिस्कोर दमदार है, मगर अजय अतुल के संगीत में गाने उतने कमाल के नई बन पाय हैं, हाँ जैसिया राम, राजा राम और तू है सितल धारा सुनने में अच्छे लगते हैं, एक्टिंग के मामले में परभास ने रागो को सीमित और मर्यादा प्रिप्सोतम राम के रूम में ने भाया है, रामड के रूम में सैफली खान खोब जचते हैं, मगर डिश्टल उनकी कद काट को कुछ ज़्यादा ही विसालकाय दिखाया गया है, जानकी के रूम में करती सेनन परफेक्ट रही है, खुबसूरल लगने के साथ साथ उन्होंने दमदार आभने किया है, मगर उन्हें उतना स्क्रीन स्पेस नहीं मिल पाया है, लचमड के रूम में सनी मेवत तेजी नजर नहीं आती, जिसके लेले समर्ग पहचाने जाते हैं, बजरंग के रूम में देवदत ने अपनी सरित्र किसान नयाय किया है, इंदरजीत की भूमका में वसल सेट को अच्छा खासा स्क्रीन स्पेस मिला है, जिससे उन्होंने खुबसूरती से निभाया ह मंदोदरी के किरदार में सुनल चौहान महजदो सीन में नजर आती हैं, कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, आग भी तेरे बाप की, तो चलेगी भी तेरे बाप की, ये ओ डालाग हैं जो हनमान रामण पुत्र मेगनात से कहते हैं, वही एक जिगा हनमान लंका ल होंगा, अब हनमान जी ऐसे डालाग बोलेंगे, तो हाल में सीटिया उस वक्त जरूर बच जाएं, मगर धीरे धीरे आप को अहसास होगा कि आप जो उमीद लेकर आये थे, वो उमीद पूरी नहीं होगी, फिल्म के डालाग मनोज मतंसर ने लिखे हैं, और वो इस मेज के ल जानकी की खुल सूर्ति के बारे में बताती है, जानकी का अपरहड सबरी के बेर, रागो बजरंग का मिलन, समुंद्र सेतु से होतो है फिल्म अपने आखरी स्रड युद्ध तक पहुंचती है, अब इन स्विक्वेंस में बहुत सारी दिखते हैं, लेकिन पहले कुछ अच किते हैं कि आप चाहा कर भी फिल्म से खुद को अटेच नहीं कर पाएंगे, पहली बात तो फिल्म में परचलित नाम ना इस्तमाल करते, उसके दूसरी नामों का इस्तमाल किया गया है, लचमर को सेस कहने का क्या आउचित था, वही राम सीता में जो बात है वो रागो और जाती, बेगनाद को इंदरजीत राउड को लंकेस कहकर ही हर जिके संबोदित किया गया है, जटायू एक गिध था, मगर इस फिल्म में बास दिखाया गया है, परभास को देखकर स्री राम की फिलिंग कमाती है, उन्हें देखकर बहुबली की याद जदा आती है, फिल्म क नहीं राउड की हाई फाई लंका में लिप्ट भी है, फिल्म में ऐसे भी सीन हैं जो ना बालमिकी की रामाड में हैं और ना तुलसिदास की रामचरित मानस में, लचमर जब मुर्शित होते हैं तो हम सब ही को बता है कि बद सुसेड को बला जाता है, मगर इस फिल्म में सं पर बेफेक्स के सुकंस चल रहे हैं, जहां कोई डालॉग नहीं है, ऐसा लगता है कि किसी वीडियो गेम में हीरो और बिलन की लड़ाई चल लही है, पूरी फिल्म किसी एनिमेशन फिल्म जैसे लगती है, जिसमें बेफेक्स की क्वाल्टी भी खराब है, हनमान जी का राम कोपीट पर बिठा कर उडान, रामड का वद, मेगनात और कुमकर का वद, ये सारे सुकंस आपको सिर्फ और सिर्फ निरास करेंगे, अगर आप बच्चों को हिंदु महाकावी के बारे में जनकरी दिना चाहते हैं, तो उन्हें आद पुरुष दिखाने की जरूरत नहीं ह इसे आप एक फिलम के तौर पर भले देख ले, मगर रामाड वाले सिरद्धा की सान ना देखे, इतने बड़े बजट में बनी ये फिलम निरास जनक है, बहुत कठिन होता है, कठिन समय में भी सहज रहना, सरल बने रहना उससे भी दुश्कर है, विशेशकार तब जब पि सुख ऐस्वरी आदि पाकर भी सरल बने रहना हो तो इसकी कुझी कहा है, कुझी है समद्रसी इच्छा कचना ही, हरस सोक भय, नहीं मनमाही, लेकिन सिनेमा को अब सरलता की मुडेर भी हांसल नहीं है, वह इसी मुडेर पर बैठा कुवा बन चुगा है, जिससे दादी जो राम, सिता, लचमर, हनमान और रावड की कहानी नहीं है, ये कहानी उन्होंने रागव जान की सेस, बजरंग और लंकेस की बुनी है, इंट्रोल तक ही फिल्म सुन्दर कांड पार कर जाती है, और उसके बाद का लंका कांड अपने आप में किसी कांड से कम नहीं है, सिन तेल्गू में बनी राम कथा में राम मोचो के साथ नजर आए, और अब तेल्गू के तथाकतित सुपर हीरो सितारे परभाज जब अपनी नई फिल्म के साथ सिनेमा घरों तक पहुंचे हैं, तो आप मोचो वाले राम ही बने हैं, राम को जिस दिर राजा बनना था, उसका मोहूरत नचत्रों की गर्णाए करके ही निकाला गया, गुरू बिसिष्ट जैसे ग्यानी ने मोहूरत निकाला लेकिन वहें मोहूरत राजा दसरत के मरण और राम के वनवास का कारण बना, राम कथा ऐसी ही छोटी-छोटी अन्भूतियों की कहानी है, ये अन्भूतिया केवट परसंग में दिखती है, कभी सबरी के जूटे बेर में तो कभी राम और हन्मान के मिलन में, दुस्मन सेना में आकर मरणासन की इच किस्सा करने वाले सुसेड बैद का परसंग बिस्तार में देखे तो बड़े समाजिक परभावाला है, लेकिन जिस समाजिक समरस्ता का पाठ राम ने पढ़ाया, वह यहां उसके प्राकर्मी परचार के परचपंच में खो गए हैं, फिल्म आदपुरस में राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बचते हैं, लेकिन मर्यादा मुझे प्राणों से भी प्यारी है, ये तो बस एक लाइन का परसंग है, राम क युद्ध करने के लिए अध्धा की सेना नहीं चाहते हैं, लेकिन राम कथा कि ऐसे धेरों परसंग है जो त्रेता युग में पुरसोत्तम को आदिपुरस बताय जाने का फिल्म बनाने वालों का दावा मजबूत करने में उनके मदद कर सकते थे, छोटा भाई जब हमें सा भाभी मा की सेवा और रच्छा में ही ततपर रहता है तो ऐसे में बड़ा भाई अपनी पतनी के सारुमानी होने का समय भी निकाल पाएगा, सोचना मुश्किल है, लेकिन फिल्म टी स्रीज की है, तो अरजीत सिंग का गाना होना ही है, और गाना होना है तो फिर कबीर सिंग हो या राग हो फिल्म बनाने वालों का क्या फर्क पड़ता है संगीत और इसके गीतों के साथ ही इसके समवाद भी फिल्म आद पुरुष की बड़ी बिफलता है इस तरह की कथाओं के लेखन में जो सहस्ता और सुरलता बिचारों को चाहिए वा इसके समवादों में है नहीं हलाकि समवाद लिखने वाले मनोज मतंसर अब सुकला भी हो चुके हैं लेकिर राम कथा के मनोटा का ध्यान रखने में वाच चुक गए हैं फिल्म देखने के बाद ये भी समझाता है कि फिल्म के टीजर को लेकर मच्चे हो हले के बाद ओम बरहुत ने इसमें कोई खास फि फिल्म आद पुरुष की तुलना इसके पहले हिंदी में रिले जोच की राम कथाओ खास कर रामानंद सागर के धारवाहिक रामाड से जरूर होगी और जब ये तुलना होगी तो सबसे पहली खामी जो इस फिल्म की लोगों को दिखेगी हुआ है फिल्म में जानकी बनी कर का में मोहित हुए उसकी छटा तक कृति सेनन की सुन्दरता में नजर नहीं आती यही हाल प्रभास का है हिंदी में सरत किलकर की आवाज पर रिजर्ब लगा कर वह राम जैसा आभास तो गए पर उनके सरीर सौंठों में ना राम जैसा ओज है और ना राम जैसा तेज और न ने मंगल की कामना करते हुए फिल्म आद पुरुस के मेकर्स ने इसका बेहतरीन ट्रेलर रिलीज कर दिया है फिल्म के टीजर और फ़र्ष्ट लोग पोस्टर में जो गलतिया की गई थी उन सभी को सुधारते हुए भाबी सिनेमा की एक सांदार जलक दिखाई गई है इसक की धानमिक भाउनाओं के अनकूल लगता है फिल्म आद पुरुस के तीन मिनट 19 सिकंड का ट्रेलर भगवान हनुमान की आवाज के साथ सुरू होता है इस किरदार को मराठी अभनेता देव दतनाग ने किया है हनुमान जी एक गुफा में बैट कर ध्यान करते हुए हमें भ भगवान बनने की कहानी कहते है है वो बाहुबली फ्रेम प्रभास के के किलदार से परचित कराते हैं कहते हैं एक कहानी है मेरे प्रोह स्रीराम की उनकी जो मानों से भगवान बन गए جिनका जीवन था मर्यादा का उ Waram था राग गो जिनके धर्म ने तोड़ दिया अधर्म का हैंकार गाथा उस्रगुनंदंद की यूग यूगांतर सजीबित और जागरत ये कहानी है रामाड की इस दोरान सरी राम सीता जी लशमड के किरदारों की जलग दिखाई जाती है फिलमे अबनेतरी कृतिसिनन ने सीता जी और अबनेता सनी सिंग निजर ने लशमड का किरदार किया है इसके बार रामाड का किरदार कर रहा अबनेता साइफली खान की आवाज गूंचती है वो कहते हैं भिच्छा भिच्छा देही भिच्छा ये रामाड का सबसे अहम सीन है जब रामाड सीता हरड यानि किड्रनैप करता है इसके लिए मायावी हरड का सहरा ल लंबे बाल और दाड़ी के साथ माते पर लाल टी का लगाए साधू के वेस में वो सम्मोहित करते हैं। इसके बास सिता हरड और रावड जटाई युद्धी की एक छोटी सी जलग दिखाए जाती है। असोक वाटिका में निरास बैटी सीताजी की जलग भाव करने वाली है। ट्रेलर के अगले फ्रेम में सिरीराम और सीताजी के बीच के अदभुत प्रेम को दिखाया गया है। अभी तक रामार पर जितने भी सीरियल या फिल में बनी हैं उनमें प्रेम पच्छ पर कभी इतने बिस्तार से परकास्ट नहीं डाला गया है। और मरौत ने इस पच्छ को सामिल करके साहस का काम किया है। क्योंकि सीरियराम को तो लोग मर्यादा पुरसोत तम मानते हैं। सीताहरर के बाद प्रभु सीरियराम परेसान है। उनको पता चल चुका है कि राउड नहीं ये दूसा हस किया है। उन्सके साथ अपनी सेना भेजने और युद्ध करने के लिए कई राज्यों के राजा आफर करते हैं। लेकिन वे इसे मर्यादा के बिरुद मानते हैं। लच्मर कहते हैं कि क्या उनको मर्यादा उनकी भावी मा के प्राणों से भी ज़्यदा प्रीय है। इस पर सिरी राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बेस्ते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी ज़्यादा प्रिय है इसके बाद भगवान सिरी राम के नाम का जय घोस होता है तेरे ही भरोसे हैं हम तेरे ही सहारे दुविदा की घड़ी में मन तुझको ही पु इस मिलन के जरियोत समाजिक समानता का संदिज d दिया गया था। फिल्म में भी सृ्री राम सबरी से कहते हैं, हम जनम से नहीं, करम से छोटे या बड़े होते हैं। फिल्म के ट्रेलर के अगले फ्रेम में युद्ध की तैयारियों के सीन दिखाए जाते हैं। पहले सीन में हर्मान जी की सक्ती से परिशे करा जाता है। उनको संजीवनी के लिए परबत उठाए उड़ते हुए दिखाय जाता है। इसके बाद जंगल के जानवरों से बनी से न दिखाय जाती है। इसमें बंदर और भालू सामिल है। अंगत को सिरी राम के दूद के जाती में बिजे भगवाद धच सिरी राम के इस उद्वेश के साथ युद्ध का बिगल बच जाता है। राम की सेना लंका पर चड़ाई कर देती है। बुराई पर अच्छाई की जीत के लिए हुई इस लड़ाई को सिरी राम और उनकी सेना ने लड़ा था। उसका जो परियुक्त भासा और सब्दों का चेहन साधानी से किया गया है। जब आ क्रोधित होते हैं बिनम्र होते हैं प्यार करते हैं तो हर सवाद उनके बिक्तित का एक अलग पच्छ दिखाता है। इसमें च्छमा से लेकर प्रतिशोद तक की असंग भाउनाएं छिपी होती फिल्म में परभास सरद केलकर और मनोज मतंसिर की तिकड़ी का कमाल साफ नजरा रहा है। मनोज के लिखे सब्द सरद की आवाज और परभास का ओरा इसे भभ भी बना रहा है। बाहुबली के बाद दूसरी बार सरद पायन इंडिया सो पस्टार परभास के लिए अपनी हवाज दे रहे हैं। निश्चित तोर पर इसका फायदा मिलने वाला है। सबसे बड़ी बात इस फिल्म के मेकर्स उन सभी गलतियों को सुधारा है जिसकी वज़े से लोग नाराज थे। जितना संभो हो पाया है उन्होंने इसे वास्तु दिखाने की कोशिश की है। यही इसमें भगवान सिरी राम के रोल में दिखेंगे। करती सेनन सिता के रोल में नज़राएंगी। मूबी के लुक पोश्टर और टीजर की पहले से काफी चर्चा है। ट्रेलर को सोसल मेडिया पर अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। यह फिल्म 16 जून को सिनेमा घरों में र रिलीज हो गया है। राम कथा पर आधारित डारेक्टर ओमराउत की यह बिग बजट मूबी 16 जून को रिलीज होगी। इसमें परभास राम करती सेनन सिता और सनी सिंग लश्मण और सैफली खान रावड के रोल में दिखेंगे। ट्रेलर को सोसल मेडिया पर सांधार रिस बनेगी। परभास को फैंस ने मेगा इस्टार बताया है। यूजज का कहना है फिल्मे परभास राम के कारेक्टर को निभा नहीं रहे बलकि जी रहे हैं। राम जिरित मानेश की चौपाई से सुरू होता है ट्रेलर जहां हनमान अपने रागों का गुडगान कर रहे फिल्म में उस रगुनंदर की गाता दिखाई जाएगी जो मानों से भगवान बन गए जिनका जीवन मर्यादा का उत्साह था जिसके धरम ने अधरम का अहिंकार दोड़ा। ट्रेलर में सिता हरड की जलक दिखी है। राम सिता के प्रेम उनके वनमास के अलावा राम का लं आदिपुरुस पायन इंडिया फिल्म है ये हिंदी के अलावा कई भासाओं में रिलीज हो रही है। मोबी में वसल सेड़ भी अहम रोल में दिखेंगे। हरमान जी का रोल देवदत नागे कर रहे हैं। ये पहली बार है जब परभास और करती की जोड़ी बनी है। परद थी सबसे पहले फिल्म के पोस्टर पर हंगा ममचा इसे कापी बताया गया। एनिमेशन स्टूडियो वानर सेना स्टूडियोज ने आदिपुरुस की टीम पर उनके काम को चुराने का आरोप लगया था। टीजर रिलीज होने के बाद मोवी में बेफेक्स की घटिया क्व इशरना, हर्मान जी का, सीता की खोश करना और सबसे आखर में लंकेश की जलक खौपनाग देखने को मिली है। अगर बेफेक्स की बात करें तो काफी बदला हुआ है। कई से इनसा ऐसे हैं कि आपको रोंग टेक खड़े हो जाएंगे। कुछ और चेंजर किये गए हैं। जैसे सीता यानि किरती सेनन की मांग में सिंदूर नजरा रहा है। सबके कपड़े भी पहले से काफी अलग हैं। ये बदलाव इसलिए हुए हैं क्योंकि इससे पहले जब टीजर फिल्म का टीजर आया था तब लोगों ने इसका ब्येफेक्स घटिया क्वालिटी का लगा ये मूबी 16 जून 2013 को थेटर्स में 3D में वर्ल्ड वाइट रिलीज हो रही है। आप इसे हिंदी के लावा तेलगू, तमिल, कन्नड और मलयालम भासा में भी देख सकते हैं। परभाज की इस फिल्म की एनॉसमेंट साल 2020 के एक अफेसियल मोशन पोस्टर के जरिये हुई थ फिल्म का वजड़ 700 क्रोड रुपे से ज्यादा बताया जा रहा है जो अब तक की सबसे महेंगी इंडियन मूबी है। जब से मूबी बन रही थी तब से फैंस की बहुत सारी उम्मीदे जुड़ी हुई थी। लेकिन जब 2 अक्टूबर 2022 को आदी पुरूश का टीजर आया में तनी देरी हो गई। आदपुरुश हाल ही में परभास की फिल्म आदपुरुश के टीजर के आने के बास सब्द बहुत चर्चा में है। कहीं सैफली खान को रावड बनाये गए कहीं हिंदू देविदे उताओ के पहिनावे सहित कई बातों के लेकर फिल्म बिवादों इस्तिमाल किया गया है जो कि लोगों को आकर सित नहीं कर पा रहा है। इतने भारी बेफेक्स के इस्तिमाल को देख दर सके इसे कोई कार्टून फिल्म बता रहे हैं। अब जब आदपुरुश सब्द इतना चर्चा में हैं तो आईए जानते हैं कि आदपुरुश के बार में स्वर से भी होता है क्योंकि संपोर्ष ट्रेश्ट को बनाने वाला इस स्वर ही है जो सभी जिव उसी की संताने हैं। जो कि स्री राम भगवान बिश्डूईची के आउतार थे अता फिल्म का टाइटल आदपुरुश रखने का कारड़ या भी हो सकता है। अभी तक र तमपुरुश स्री राम जी को ही कहा गया है। लेकिन फिल्म में राम जी के युद्धा पच्छ को दर्शा आगया है। फिल्म के निर्देशक ओमराउत का कहना है कि पूरी रामाड को फिल्म में तीन घंटे में दर्शा नासंभ हो था है। इसलिए सिताहरड से लेकर के लिए साल बारा जनुवरी को रिलीज होने वाली थी। निसंदे आज की जनरेशन के लिए इस महाकावी को भभ विजकल पर बड़े पर साकार किया है। मगर वो या समझने में चूग गए कि दसकों से हम जिस रामाड को देखने सुनने के आदी हैं उसकी एक बहुत ही मजबूत छबी हमारे दिलों में बचती है। ऐसे में उस चबी के साथ एक्सपरिमेंट में साओधानी बरतना जरूरी है। अधर लंका में रामाड की बहन अपनी कटी हुई नाक लेकर भाई लंका पती रामाड यानि सैफली खान के पाह जाकर बिलाप करती है। वा भाई को प्रतिसोध के लिए ब्रमाड की सरबादिक सुन्दरी जानकी को अपरहत कर लाने को उकसाती है। जंगल में जानकी को एक सोड मरग दिखाई देता है जिसे पाने के लिए वा लालाई थे। जानकी की इच्छा को पुरा करने के लिए रागो सोड मरग के पीछे डोडते हैं। इस बात से अंजान है कि वा महज रावड का एक छलावा है। जान दोरा संजिवनी बोटी का लाना इंदरजीत और में घनन वद जैसे परसंगों को भी समेटा गया है। आद पर उसके फ़र्ष्ट लुक को काफ़े अलोचनाओं का सामना करना पड़ा था और उसके बाद उसमें काफ़े बदलाव किये गे। मगर मूल चीज़े जस्कितस रह गई। इसमें कोई दोराई नहीं है कि बीफेक्स के मामले में फिल्म एक विजूल ट्रेट साबित होती है। मगर सीज़े आई की खामिया रह गई। टू डी में बीफेक्स और सीज़े आई का काम परभावसाली नहीं है जबकि 3D में अदमदार है। सबसे बड़ी दिक्कत आती है स्क्रीन पिले और डालॉग्स में। पहास का पातर बन जाते हैं। निर्देसे कोमरावत ने इसे माडल लुक देने के लिए रावड की लंका को ग्रेई स्कॉसल लुक दिया है। जो रावड की सोने की चमचमाती लंका के विपरित हैरी पाटर या गेम आप थ्रोंस के किले की तरह दिखते हैं। फिल्म का 3 ग गानाद वल जिसे रामाड के कई परसंगों को छोड़ दिया है। बाली और सुग्रू के वानरो का बिसुद रूप दिया है। तो रावड के लुक कास्ट्यूम्स और उसके सस्त्रों को कुछ ज़्यादा ही मॉडनाइज कर दिया गया है। रावड को एक पिसाद जैसे ज तलधारा सुनने में अच्छे लगते हैं। एक्टिंग के मामले में परभास ने रागो को सीमित और मर्यादा प्रप्सोतम राम के रूप में ने भाया है। रावड के रूप में सैफली खान खोब जचते हैं। मगर डिश्टल टेकनीके से उनकी कद काट को कुछ ज़्या काने जाते हैं। बजरंग के रूप में देवदत ने अपनी सरित्र किसान नयाय किया है। इंदरजीत की भूमका में वसल सेट को अच्छा खासा स्क्रीन इस्पेस मिला है। जिससे उन्होंने खुप सूर्ती से निभाया है। मंदोदरी के किरदार में सुनल चौहान महच दो सीन में निजर आती हैं। दिरे आपको ऐसास होगा कि आप जो उमीद लेकर आये थे वो उमीद पूरी नहीं होगी। फिल्म के डालॉग मनोज मतंसर ने लिखे हैं और वो इस मेज के लिए जिम्मेदार हैं। फिल्म में दिखाया गया है कि रागह अपनी पतनी जानकी और भाई सेस के साथ जंगल म में वनवास काट रहे हैं। सिया राम गाना और राउड का सिव जी के लिए गया गया गाना। ये कुछ सीन आपके राउंटे खड़े करने में कामयाब होते हैं। मगर फिल्म में इतनी दिखते हैं कि आप चाहा कर भी फिल्म से खुद को अटेच नहीं कर पाएंगे। पहली बात तो फिल्म में परच के संबोदित किया गया है। जे टायू एक गिद्ध था मगर इस फिल्म में बास दिखाया गया है। परभास को देखकर सिरी राम की फीलिंग कमाती है। उन्हें देखकर बहुबली की याद जादा आती है। फिल्म के राच्छस किसी गेम के बिलन लगते हैं। राउड मे ऐसे भी सीन हैं जो ना बालमिकी की रामाड में हैं और ना तुलसिदास के रामचरित मानस में। लचमर जब मुर्शित होते हैं तो हम सब ही को बता है कि बद सुसेड को बला जाता है। मगर इस फिल्म में संजिवनी के बारे में ना सिर्फ भीशड की पतनी बताती है बलक कोई डालॉग नहीं है ऐसा लगता है कि किसी वीडियो गेम में हीरो और बिलेंड की लड़ाई चल लही है पूरी फिल्म किसी एनिमेशन फिल्म जैसे लगती है जिसमें बेफेक्स की क्वाल्टी भी खराब है हनमान जी का राम को पीट पर बिठा कर उड़ान रामड का इतने बड़े बजट में बनी ये फिल्म निरास जनक है बहुत कठिन होता है कठिन समय में भी सहज रहना सरल बने रहना उससे भी दुशकर है विशेशकार तब जब पिता राजा रहा हो भाई हर बात मानने को तयार रहता हो और पतनी का सुख इसी में हो कि वह वही रहे ज समद्रसी इच्छा कचना ही हरसोक भय नहीं मनमा ही लेकिन सिनेमा को अब सरलता की मुडेर भी हांसल नहीं है वह इसी मुडेर पर बैठा कोवा बन चुगा है जिससे दादी बजपन में इस आज से दिन भर उड़ाया करती थी कि सायद उसका काउं काउं करना किसी आने वाल और लंकेस की बुनी है इंट्रोल तक ही फिल्म सुन्दर कांड पार कर जाती है और उसके बाद का लंका कांड अपने आप में किसी कांड से कम नहीं है सिनेमा ये छूड के सहारे पौराडी कथाए कहने का इतिहाद भारत में भले ही सिनेमा जितना ही पुराना है पहली राम कथा जब पर उतारी तो राम और सीता दोनों की किलदार एक ही कलाकार ने भाए राम की सौमिता की ज्छलक वही से निकली तेलगू में बनी राम कथा में राम मोचो के सान नजर आये और अब तेलगू के तथाकतित सुपर हीरो सितारे परभाज जब अपनी नई फिल्म के राजा बनना था उसका मुहूरत नच्छत्रों की गर्णाय करके ही निकाला गया गुरू बिसिष्ट जैसे ग्यानी ने मुहूरत निकाला लेकिन वहें मुहूरत राजा दसरत के मरड़ और राम के वनवास का कारण बना राम कथा ऐसी ही छोड़ी छोड़ी अन्भूतियों की कहानी है यह नभूतिया कभी केवट परसंग में दिखती हैं कभी सबरी के जूटे बेर में तो कभी राम और हन्मान के मिलन में दुसमन सिना में आकर मरड़ासन की इच किस्सा करने वाले सुसेड बैद का परसंग बिस्तार में देखे तो बड़े समाजिक परभावाला है लेकिन जिस समाजिक समरस्ता का पाठ राम ने पढ़ाया वो यहां उसके प्राकर्मी परचार के परचपंच में खो गये हैं फिल्म आदपुरुस में राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बचते हैं लेकिन मर्यादा मुझे प्राणों से भी प्यारी है ये तो बस एक लाइन का परसंग है राम को मर्यादा परसोत्म सिद्ध करने का जहां वारावड से युद्ध करने के लिए आजधा की सेना नहीं चाहते हैं लेकिन राम कथा किैसे में प्रसोत्म को अदिपुरुस बताए जाने का फिल्म बनाने वालों का दावा मजबूत करने में उनकी म गाना होना ही है और गाना होना है तो फिर कबीर शिंगो या रागव फिल्म बनाने वालों का क्या फरक पड़ता है। इस तरह की कथाओं के लेखन में जो सहस्ता और सुरलता बिचारों को चाहिए वा इसके समवादों में है नहीं हाला कि समवाद लिखने वाले मनोज मतंसर अब सुकला भी हो चुके हैं लेकि राम कथा के मनोटा का ध्यान रखने में वाच चुक गए हैं फिल्म देखने के बाद ये भी समझाता है कि फिल्म के टीजर को लेकर मच्चे हो हले के बाद ओमराउत ने इसमें कोई खास फिर बदल नहीं किया है टीजर में दिखे सारे ग्राफिक्स, सारे इस्पिसल एफेक्ट और सारे किरदार हुब हो यहां उपस्तित हैं इस चक्कर में फिल्म भी जरूरत से ज़्यादा कहीं लंबी हो गई है प्रभास करती सेनन और सनी सिंग इस्टार फिल्म आद पुर्श की तुलना इसके पहले हिंदी में रिलेज हो चिकी राम का थाओ खास कर रामानंद सागर के धारवाहिक रामार से जरूर होगी और जब यह तुलना होगी तो सबसे पहली खामी जो इस फिल्म की लोगों को दिखेगी हुआ है फिल्म में जान की बनी करती सेनन उनके चेहरे पर जो भी करतिम प्रियोग हो चुके हैं उन्होंने उनके चेहरे की स्वमिता हर ली है होट और नाक उनके तीखे बनाए गए हैं और मिथला की राशकुमारी के जिस सौंधर को देख राम पुस्पवाट का में मोहित हुए उसकी छटा तक करती सेनन की सौंधरता में नजर नहीं आती यही हाल प्रभास का है हिंदी में सरत किलकर की आवाज पर रिजर्ब लगा कर वह राम जैसा आभास तो गए पर उनके सरीर सौंधों में ना राम जैसा ओज है और ना राम जैसा तेज और ना ही राम जैसा परताब वह पूरी फिल्म में बाहुबली की तीसरी संसकड़ ही ज़्यादा नजराएं हैं मंगल भवन अमंगल हारी दर्बह सुदसरत अजर बिहारी राम सिया राम सिया राम जै जै राम रामाड की चौपाई के साथ अपने मंगल की कामना करते हुए फिल्म आद पुरिस के मेकर्स ने इसका बेहतरीन ट्रेलर रिलीज कर दिया है फिल्म के टीजर और फ़र्ष्ट लूप पोस्टर में जो गलतिया की गई थी उन सभी को सुधारते हुए भावी सिनेमा की एक सांदार जलक दिखाई गई है इसके साथ ही पहले कभी नहीं देखेगे बी एफेक्स और इस्पिसल बिजूल एफेक्ट के जरिये भारती सभीता के तिहास की सबसे महान का थारा मैड को सिनेमाई साधर संधान जल्दी गई है हर किरदार को ने सिरे से बहुत बारिकी से गढ़ा गया है जो कि धार्मिक भाउनाओं के अनकूल लगता है फिलमाद पुरिस के 3 मिनिट 19 सिकंड का ट्रेलर भगवान हरुमान की आवाज के साथ सुरू होता है इस किरदार को मराठी अभिनेता देव दतनाक ने किया है हरुमान जी एक गुफा में बैटकर ध्यान करते हुए हमें भगवान राम से परचित कराते हैं एक इनसान से भगवान बनने की कहानी कहते हैं वो बाहुबली फ्रेम प्रभास के किलदार से परचित कराते हुए कहते हैं एक कहानी है मेरे प्रभुसरी राम की उनकी जो मानों से भगवान बन गए जिनका जीवन था मर्यादा का उत्सो राम था रागो जिनके धर्म ने तोड़ दिया अधर्म का हैंकार गाथा उस रगुनन दंद की युग युगांतर से जीवित और जागरत ते या कहाणी है राम एट की इस दौरां सरी राम सीताजी लशमड के किरदारों की जलग दिखाई जाती है फिल्म अबनेतरी करती सिनन ने सीताजी और अबनेता सनी सिंग निजे ने लशमड का किरदार किया है इसके बार रामड का किरदार कर रहा है अबनेता साइफली खान की आवाज गूंचती है वो कहते हैं भिच्छा भिच्छा देही भिच्छा ये रामड का सबसे अहम सीन है जब रामड सीता हरड यानि किड्रनैप करता है इसके लिए मायावी हरड का सहरा लेता है ये घटना रामड में राम और रामड के बीच युद्ध का आधार है यहां रामड बने साइफली खान की ज़लग दिखाई जाती है उनके करदार में बहुत सुधार किया गया है वरना टीजर में हाली बुट के किसी बिलन की तरह उनको दिखाई गया था लंबे बाल और दाढ़ी के साथ माते पल लाल टी का लगाए साधू के वेस में वो सम्मोहित करते हैं इसके बाद सिता हरड और रावड जटाई युद्ध की एक छोटी सी जलग दिखाई जाती है असोक वाटिका में निरास बैठी सिता जी की जलग भाव करने वाली है ट्रेलर के अगले फ्रेम में सिरी राम और सिता जी के बीच के अदभुत प्रेम को दिखाया गया है अभी तक रामार पर जितने भी सीरियल या फिल्में बनी हैं उनमें प्रेम पच पर कभी इतने बिस्तार से परकास्ट नहीं डाला गया है और मरौत ने इस पच को सामिल करके साहस का काम किया है क्योंकि सिरी राम को तो लोग मर्यादा पुरसोत तम मानते हैं सीता हरड के बाद प्रभु सिरी राम परेसान है उनको पता चल चुका है कि राउड नहीं ये दूस्सा हस किया है उनके साथ अपनी सेना भीजने और युद करने के लिए कई राज्यों के राजा आफर करते हैं लेकिन वेसे मर्यादा के बिरुद मानते हैं लेश्मर कहते हैं कि क्या उनको मर्यादा उनकी भावी मा के प्राणों से भी ज्यदा प्रिय है इस पर सिरी राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बचते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी ज्यदा प्रिय है इसके बाद भगवान स्री राम के नाम का जै घोस होता है तेरे ही भरोसे हैं हम, तेरे ही सहारे, दुविदा की घड़ी में मन तुझको ही पुकारे तेरे ही बल से हैं बल हमारा, तू ही करेगा मंगल हमारा मंतरों से बढ़कर तेरा नाम जैसरी राम, जैसरी राम, राजा राम, जैसरी राम, राजा राम सबरी और राम के मिलन के अदभुद छड़ को भी ट्रेलर में सामिल किया गया है रामाड में इस मिलन के जरिये समाजिक समानता का संदेज दिया गया था फिल्म में भी स्रीराम सबरी से कहते हैं हम जनम से नहीं करम से छोटे या बड़े होते हैं फिल्म के ट्रेलर के अगले फ्रेम में युद्ध की तैयारियों के सीन दिखाया जाते हैं पहले सीन में हर्मान जी की सकती से परशे करा जाता है उनको संजीवनी के लिए परवत उठाय उड़ते हुए दिखाया जाता है इसके बाद जंगल के जानवरों से बनी से न दिखाया जाती है इसमें बंदर और भालू सामिल हैं अंगत को सीरीराम के दूद के रूम में स्रीलंका जाते दिखाया जाता है वो मतसिता से मिलते हैं जहां हो कहती हैं रागों ने मुझे पाने के लिए सिउधनस तोड़ा था अब उन्हें रावण का घमंट टोड़ना होगा अंगत को लंका दहन करते हुए भी दिखाये गया है गाड़ दो अहिंकार की छाती में बीजे भगवा धच स्री राम के इस उद्वेश के साथ युद्ध का विगल बच जाता है राम की सेना लंका पर चड़ाई कर देती है बुराई पर अच्छाई की जीत के लिए हुई इस लड़ाई को स्री राम और उनकी सेना ने लड़ा थ उसका जो भी संदेश था उसे फिल्म में पूरी तरह दिखाने की कोशिस की गई है इसके लिए बेफेक्स और इस्पिसल विजूल एफेक्स का बेहतरिन इस्तिमाल किया गया है ओमरहुत और उनकी टेम ने इस मामले में एक नई लगेर खींची है ये कहना अधिसोगत दिन नहीं होगा भगवान राम की बिभिन भावनाओं को चितरित करने के लिए परियुकत भासा और सब्दों का चेहन साधानी से किया गया है जब वा क्रोधित होते हैं बिनम्र होते हैं प्यार करते हैं तो हर समवादून के बिक्तित का एक अलग पच्छ दिखाता है इसमें छ अब्द सरत की आवाज और प्रभास का ओरा इसे भभ भी बना रहा है बाहुबली के बाद दूसरी बार सरत पैन इंडिया सुपरस्टार प्रभास के लिए अपनी आवाज दे रहे हैं निश्चित तोर पर इसका फायदा मिलने वाला है सबसे बड़ी बात इस फिल्म के मेक अपने सारे पाप दो लिये हैं इसकी भभिता बड़े परदे अधिक दिखती है खासकर 3D में इसका इफेक्ट अलग ही नजर आने वाला है प्रभास के मचा ओंटेट फिल्म आदपुरस का ट्रेलर रिलिज हो गया है इसमें भगवान सिरी राम के रोल में दिखेंगे कृत आही गया जिसका मोबी लबर्स को बेसबरी से इंतिजार था बाहुबले एक्टर प्रभास की मचा ओंटेट फिल्म आदपुरस का ट्रेलर रिलीज हो गया है राम कथापर आधारित डारेक्टर ओमराउत की ये बिग बजट मोबी 16 जून को रिलीज होगी इसमें प्रभास फैंस ने अभी से फिल्म को सुपर डूपर हिट बता दिया है उनके मताबिक ये फिल्म इंडिया की सबसे बड़ी हिट बनेगी प्रभास को फैंस ने मेगा इस्टार बताया है यूजज का कहना है फिल्म में प्रभास राम के कारेक्टर को निभा नहीं रहे बलकि जी रहे राम जिर्द मानेश की चौपाई से सुरू होता है ट्रेलर जहां हनमान अपने रागों का गुर्गान कर रहे हैं वो अपने प्रभूसिरी राम की कहानी बताते हैं फिल्म में उस रगुनंदर की गाता दिखाई जाएगी जो मानों से भगवान बन गए जिनका जीवन इंडा का उत्साह था जिसके धरम ने अधरम का अहिंकार तोड़ा ट्रेलर में सिता हरड की जलक दिखी है राम सिता के प्रेम उनके वनमास के अलावा राम का लंका जाकर सिता को वापस लाने की कहानी दिखाई जाएगी राम रावड युद्ध के कुछ सीन दिखे हैं क्य हरमान जी का रोल देवदत नागे कर रहे हैं ये पहली बार है जब परभास और करती की जोड़ी बनी है परदे पर उनकी फ्रेस पेरिंग देखने को मिलेगी दोनों साथ में अच्छे दिख रहे हैं तभी मीडिया में उनके लिंग अपस की भी खबरे हैं और हाला कि परभ सेना स्टूडियोज ने आदपुरुष की टीम पर उनके काम को चुराने का अरोप लगा था टीजर रिलीज होने के बाद मोवी में बेफेक्स की घटिया क्वाल्टी को लोगों ने आडे हांतों में लिया इंटरनेट पर धेरो में स्वायल हुए हैं लोगों की खराप्रत देखने को मिली है अगर बेफेक्स की बात करें तो काफी बदला हुआ है कई से इंसाइसे हैं कि आपको रोंग टेख खड़े हो जाएंगे कुछ और चेंजर किये गये हैं जैसे सीता यानि करती सैनन की मांग में सिंदूर नजरा रहा है सब के कपड़े भी पहले से काफी लगें ये बदलाव इसलिए हुए है क्योंकि इससे पहले जब टीजर फिल्म का टीजर आया था तब लोगों ने इसका भी एफेक्स घटिया क्वाल्टी का लगा था कई लोगों ने राम से लेकर सीता तक के कपड़ों पर भी आपती जिता है थी अब सारे बदलाव करने क के बाद फाइनली टेलर जारी कर दिया गया है ओम रहुत की डिरेक्शन में बनी आदिपुरुस में परभास कृति सेनन सैपली खान सनी सिंग और वसल सेट ने एहम भूमकाय निभाई हैं ये मुबी 16 जून 2013 को थेटर्स में 3D में वर्ड वाट रिलीज हो रही है आप इसे हिंदी के लावा तेलगू, तमिल, कन्नड और मलयालम भासा में भी देख सकते हैं परभास की इस फिल्म की एनाउसमेंट साल 2020 के एक अफेसियल मोसन पोस्टर के जरिये हुई थी इसका म्यूजिक अजय अतुल ने तयार किया है फिल्म का वज़र 700 क्रोड रुपे से फिर गया, इसके स्पिसल एफेक्ट को लेकर खोब अलोचना हुई, फिल्म पहले 11 अगस 2022 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन आमिर खान की लाल सिंग चड़ा की वज़े से इसे पोस्ट पॉन कर दिया गया था, इसके बाद बिजूल एफेक्ट पर फिर से काम करने के लिए इसकी रिलीज में इतनी देरी हो गई, आदपुरुस हाल ही में परभास की फिल्म आदपुरुस के टीजर के आने के बास सब्द बहुत चर्चा में है, कहीं सैफली खान को रावड बनाये गए, कहीं हिंदू देवी देवताओ के पहनावे सहित कई बातों के लेकर फिल्म बिवादों में फच्ती ने जरा रही है, दरसक सैफली खान को रावड का रोल करते देखने रास हैं, दरसक कहीं रावड की दाढ़ी कहीं, रावड के हेरिस्टाइल तो कहीं, रावड के बिमान पुस्पक को लेकर जम कर इसकी निंदा कर रहे हैं, लगभग पांसो करोल ल में कि ये क्या होता है आदपुरुस, आदपुरुस दो सब्दो आदी और पुरुस से मिलकर बना है, आदपुरुस मोल पुरुस को कहा जाता है, सबसे पहला पुरुस किसी वंस्या समराज की पहली कड़ी को आदपुरुस कहा जाता है, जिससे किसी वंस की सुरुआत होती इसका दूसरा आर्थ परमेस्वर से भी होता है क्योंकि संपोर्ष ट्रेस्ट को बनाने वाला इस स्वर ही है जो सभी जीव उसी की संताने हैं जो एक सिरी राम भगवान बिश्डुई जी के आउतार थे अता फिलम का टाइटल आद पुरुष रखने का कारड या भी हो सकता ह अभी तक रामाड में हम जिस स्री राम को सुनते या देखते आए हैं उनको मर्यादा पुरुष तम दिखाया गया है जिसका मतलब होता है अपनी मर्यादा में रहने वाला और पुरुषो में सबसे उत्तम पुरुष स्री राम को एक आदर्स पुरुष के रूम में देखा इसलिए सिताहरड से लेकर रावड वद्तक का कांड़ी इसमें चित्रत किया गया है फिल्म अगले साल 12 जनुवरी को रिलीज होने वाली थी रागों ने मुझे पाने के लिए सुधनुस तोड़ा था अब उन्हें रावड का घमन्ड टोड़ना होगा रामभक्त हन्मान के सामने जान के द्वारा कहा गया समवाध ही आद पुरुषकी कहानी का सेंट्रल थीम है बजपन से हम रामाड और रामलिलाओ में रागों द्वारा अन्याय पर न्याय की जीतवाली इस महान गाथा को देखते सुनते और पढ़ते आये हैं ताना जी के लिए राष्टरी पुरुषकार पाच के ओम्राउत ने निसंदे आज की जनरेशन के लिए इस महाकावी को भब विजिकल पर बड़े पर साकार किया है मगर वो या समझने में चूग गए की दसकों से हम जिस रामाड को देखने सुनने के आदी हैं उसकी एक बहुत ही मजबूत छबी हमारे दिलों में बचती है ऐसे में उस छबी के साथ एक्सप्रिमेंट में साओधानी बरतना जरूरी है कहानी की सुरुवात महरिस बालमीक की रामाड की तरज पर ही होती है जहां राम सिया राम गीत के माध्यम से बैक ड्रॉब में राम और सीता का बिवाह कई कई दोरा राजा दसरस से तीन वचन की मांग राम सीता लश्मण का बनवास छोटे भाई भरत दोरा बड़े भाई की पादुगाएं ले जाना जैसे परसंग दरसाए गये हैं राजा यान परभास अपने पतनी जानकी यानि कृती सिनन और सेश यानि सनी सिंग के साथ पिता के दिये गए वचनों का पलन करने के लिए वनवास काट रहे हैं उधर लंका में रावण की बहन अपनी कटी हुई नाक लेकर भाई लंका पती रावण यानि सैफली खान के पाहजा कर बिलाप करती है वा भाई को प्रतिसोध के लिए ब्रमांड की सरबादिक सुंदरी जानकी को अपरहत कर लाने को उकसाती है जंगल में जानकी को एक सुड़ मरग दिखाए देता है जिसे पाने के लिए वा लालाई थे जानकी की इच्छा को पुरा करने के लिए रागो सुड़ मरग के पीछे डोड़ते हैं इस बास से अंजान है कि वा महज रावड का एक छलावा है से इसको अपने भाई रागो की मदद की गुहार सुनाई देती है वा जानकी को लचमर रेखा पार ना करने की हिदायत देकर रागो की साहता के लिए निकल पड़ता है और इधर रावड भिच्छा लेने के बहाने सादू का धारड करके सीता को हर ले जाता है बस उसके बाँ रागो दोरा सुग्रियो और हनमान की मदद से लंकेश का संगहार ही कहानी का क्लाइमेक्स है इसके बीज में जटायू रावड का युद्ध, सबरी के बेर, बाली सुग्रियो का मल युद्ध, रामसेतू का बनना, हनमान दोरा संजिवनी बोटी का लाना, इंदरजीत और मेगनन वद जैसे परसंगो को भी समेटा गया है आद पर उसके फश्ट लोको काफे अलोचनाओ का सामना करना पड़ा था, और उसके बाद उसमें काफे बदलाव किये गए, मगर मूल चीजे ज़स्ट की तस रह गई, इसमें कोई दोराय नहीं है कि बीफेक्स के मामले में फिल्म एक विजूल ट्रेट साबित होती है, मग रागह और रावड के चरित्र समरत हिंदी जैसे जानकी में मेरे प्राण बचते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी प्यारी है बोलते नजर आते हैं, वहीं दूसरी और बजरंग यानि देवदत और इंदरजीत यानि वतसल सेथ तेरी बाप की जलेबी प्रित हैरी पार्टर या गेम आप थ्रोंस के किले के तरह दिखते हैं, फिल्म का तीन गंटे का रुन टाइम तब और खलने लगता है जब सिकंड हाम में कहानी सिर्फ बी एफेक्स से सजे राम रावड के युद्ध में सिमट कर रह जाती है, हाला कि इंट्रोल से पहले कह मर्यादा ही मौडरनाइज कर दिया गया है, रावड को एक पिसाद जैसे जीओ की सवारी करते दिखाया गया है, उसके अस्त शस्त गेम आप थ्रोंस की याद दिलाते हैं, संचित अंकित बलहारा का बर्गरांड डिस्कोर दमदार है, मगर अजय अतुल के संगित में गाने उतने कमार के नई बन पाये हैं, हाँ जैसिया राम, राजा राम और तू है सितल धारा सुनने में अच्छे लगते हैं, एक्टिंग के मामले में परभासने रागो को सीमित और मर्यादा प्रप्सोतम राम के रूम में ने भाया है, रावड के रूम में सैफली खान खोब ज नहीं आती, जिसके लेले समर पहचाने जाते हैं, बजरंग के रूम में देवदत्र ने अपनी सरित्र किसान नयाय किया है, इंदरजीत की भूमका में वसल सेट को अच्छा खासा स्क्रीन स्पेस मिला है, जिससे उन्होंने खुप सूर्ती से निभाया है, मंदोदरी के किर बज़दार में सुनल चौहान महच्दो सीन में निजर आती हैं, कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, आग भी तेरे बाप की, तो चलेगी भी तेरे बाप की, ये ओ डालाग हैं जो हनमान रामण पुत्र मेगनात से कहते हैं, वही एक जिगा हनमान लंका लगाने क की बात कहते हैं, जब हनमान असोक वाट का पहुंचते हैं, तो धाकड़ा सुरू उन से कहता है, कि क्या ये तेरी बुगा का बगीचा है, तो अपनी जान से हाथ धोएगा, जो आप मैं हनमान जी कहते हैं, और मैं धकड़ा के धूँँगा, अब हनमान जी ऐसे डालाग बो पतनी जानकी और भाई सेस के साथ जंगल में वनवास काट रहे हैं, सुन नखा की नाक में सेस ने बार चला दिया है, राम सुन नफा के आगे हाथ जोड़ते हैं, और सुन नफा लंकेश को जानकी की खुल सूर्ति के बारे में बताती है, जानकी का अपरहड सबरी के बेर, रागो बिजरंग का मिलन, समुन्दर सेतु से होती है फिल्म अपने आखरी सिरड युद्ध तक पहुँचती है, अब इन स्विक्वेंस में बहुत सारी दिखते हैं, लेकिन पहले कुछ अच्छाईयों के बात करते हैं, फर्ष्ट हाप में कई ऐसे सीन हैं जो गूंज बं पहली बात तो फिल्म में परचलित नाम ना इस्तमाल करते हैं, उसके दूसरी नामों का इस्तमाल किया गया है, लचमर को सेस कहने का क्या आउचित था, वही राम सीता में जो बात है वो रागो और जानकी के साथ नहीं आती, बेगनात को इंदरजीत राउड को लंकेस कहे क हर जिके संबोदित किया गया है, जटायू एक गिद्ध था, मगर इस फिल्म में बास दिखाया गया है, परभास को देखकर सिरी राम की फिलिंग कमाती है, उन्हें देखकर बाहुबली की याद जादा आती है, फिल्म के राच्छस किसी गेम के बिलन लगते हैं, राउड म में ऐसे भी सीन हैं जो ना बालमिकी की रामाड में हैं और ना तुलसिदास के रामचरित मानस में, लचमर जब मुर्चित होते हैं तो हम सब ही को बता है कि बद सुसेड को बला जाता है, मगर इस फिल्म में संजिवनी के बारे में ना सिर्फ भिबीशड की पतनी बताती है बलकि इलाज भी वही करती है, रामाड के एक एक सीन से लोगों की भावनाई जुड़ी हैं जिनें आहत करने की जरूरत नहीं थी, युद्ध का सिक्वेंस बहुत बोरिंग है, लंबे लंबे सिर्फ बेफेक्स के सिक्वेंस चल रहे हैं, जहां कोई डालॉग नहीं है, ऐस सारे सिक्वेंस आपको सिर्फ और सिर्फ निरास करेंगे, अगर आप बच्चों को हिंदु महाकावी के बारे में जनकरी दिना चाते हैं, तो उन्हें आदपुरुष दिखाने की जरूरत नहीं है, इसे आप एक फिलम के तौर पर भले देख ले, मगर रामाड वाले सिरद की छाया रहे, रामकथा मनुस्य को सहज होना सिखाती है, यह यह भी सिखाती है कि तमाम धनसंपत, सुख, ऐस्वर आद पाकर भी सरल बने रहना हो तो इसकी कुंजी कहा है, कुंजी है, समदरसी इच्छा कचुनाही, हरस सोक भय, नहीं मनमाही, लेकिन सिनेमा को अब सरलता की मुडेर भी हांसल नहीं है, वह इसी मुडेर पर बैठा कुवा बन चुका है, जिससे दादी बजपन में इस आज से दिन भर उडाया करती थी, कि साध उसका काउं काउं करना किसी आने वाले की सूचना ही हो, निर्देशक ओमरहुत की नई फिल्म आदिपुरस भी मुड की मुडेर से आने वाली एक ऐसी ही आवाज है, जो राम, सीता, लचमर, हनमान और रावड की कहानी नहीं है, ये कहानी उन्होंने रागव जान की सेस, बजरंग और लंकेस की बुनी है, इंट्रोल तक ही फिल्म सुन्दर कांड पार कर जाती है, और उसके बाद का लंका कां की सौमिता की जलक वही से निकली, तेलगू में बनी राम कथा में राम मोचो के साथ नजर आए, और अब तेलगू के तथाकतित सुपर हीरो सितारे परभाज जब अपनी नई फिल्म के साथ सिनेमा घरो तक पहुंचे हैं, तो आम मोचो वाले राम ही बनी हैं, राम को जिस चोड़े अनभूतियों की कहानी है, यह अनभूतिया कभी केवट परसंग में दिखती हैं, कभी सबरी के जूटे बेर में तो कभी राम और हनमान के मिलन में, दुसमन सेना में आकर मरडासन की इच किस्सा करने वाले सुसेड बैद का परसंग बिस्तार में देखे तो समाजिक परभावाला है, लेकिन जिस समाजिक समरस्ता का पाठ राम ने पढ़ाया, वह यहां उसके प्राकरमी परचार के परचपंच में खो गए हैं, फिल्म आदपुरुस में राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बचते हैं, लेकिन मर्यादा मुझे प्राणों से भ फिल्म बनाने वालों का दावा मजबूत करने में उनके मदद कर सकते थे, छोटा भाई जब हमेशा भाभी मा की सेवा और रच्छा में हितत पर रहता है तो ऐसे में बड़ा भाई अपनी पतनी के सारुमानी होने का समय भी निकाल पाएगा, सोचना मुश्किल है, लेकिन टी स economics की है, तो अर्चीज सिंगा गाना होना ही है, और गाना होना है तो फिर कबीर सिंगहो या राखोः फिल्म बनाने वालों का क्या फरक पड़ता है, संगीत और इसके गीतों के साथ ही इसके समध भी फिल्म आदपरुस की बड़ी भिफलता है, इस तरह की कथाओ के ले के टीजर को लेकर मच्छे हो हले के बाद ओम रहुत ने इसमें कोई खास फिर बदल नहीं किया है। टीजर में दिखे सारे ग्राफिक्स, सारे स्पिसल एफेक्ट और सारे किरदार हुबहु यहां उपस्तित हैं। इस चक्कर में फिलम भी जरूरत से ज्यादा कहीं लंबी हो तो सबसे पहली खामी जो इस फिलम की लोगों को दिखेगी हुआ है फिलम में जानकी बनी करतिसेनन। उनके चेहरे पर जो भी करतिम प्रियोग हो चुके हैं। उन्होंने उनके चेहरे की स्वमिता हर ली है। होट और नाक उनके तीखे बनाए गए हैं। और मिथला की रा पर रिजर्ब लगाकर वह राम जैसा आभास्त हो गए पर उनके स्रीर सौंठों में ना राम जैसा ओज है और ना राम जैसा तेज और ना ही राम जैसा परताब। वह पूरी फिलम में बाहुबली की तीसरी संस्क्रण ही ज्यादा नजराए हैं। मंगल भवन अमंगल हारी द्रबह सुदसरत अजर बिहारी राम सिया राम सिया राम जैजै राम। रामाड की चौपाई के साथ अपने मंगल की कामना करते हुए फिलम आद पुरुष के मेकर्स ने इसका बेहतरीन ट्रेलर रिलीज कर दिया है। फिलम के टीजर और बिजूल एफेक्ट के जरिये भारती सबीता के तिहास की सबसे महान गाता रामाड को सिनेमाई साधर संधान जल्दी गई है। हर किरदार को नए स्रिय से बहुत बारिकी से गढ़ा गया है जो कि धानमिक भाउनाओं के अनकूल लगता है। फिलमाद पुरुष के 3 मिनिट 19 सिकंड का ट्रेलर भागवान हरुन की आवाज के साथ सुरू होता है। इस किरदार को मराठी अबनेता देव दतनाक ने किया है। हरुन जी एक गुफा में बैटकर ध्यान करते हुए हमें भागवान राम से परचित कराते हैं। एक इनसान से भागवान बनने की कहानी कहत हैं एक कहानी है मेरे प्रभु स्री राम की उनकी जो मानों से भगवान बन गए जिनका जीवन था मर्यादा का उतसो राम था रागव जिनके धर्म ने तोड़ दिया अधर्म का हैंकार गाथा उस रगुनंदंद की यूग यूगांतर से जीवित और जागरत ये कहानी है र लग दिखाई जाती है फिल्म अबनेतरी कृतिसिनन ने सीता जी और अबनेता सनी सिंग निजर ने लश्मड का किरदार किया है इसके बार रामड का किरदार कर रहा है अबनेता साइफली खान की आवाज गूंचती है वो कहते हैं भिच्छा भिच्छा देही भिच्छा ये रामाड बने सैफली खान की जलग दिखाय जाती है उनके किरदार में बहुत सुधार किया गया है वरना टीजर में हाली बुट के किसी बिलन की तरह उनको दिखाय गया था लंबे बाल और दाढ़ी के साथ माथे पल लाल टी का लगाए साधू के वेस में वो सम्मोहित करते है इसके बाद सीता हरड और रावड जटाई युद्ध की एक छोटी सी जलग दिखाय जाती है असोक वाटिका में निरास बैटी सीता जी की जलग भाव करने वाली है ट्रेलर के अगले फ्रेम में सिरीराम और सीता जी के बीच के अदभुत प्रेम को दिखाय गया है अभी त सीता हरड के बाद प्रभु सीरीराम परेसान है उनको पता चल चुका है कि रावड नहीं ये दूस्सा हस किया है उनके साथ अपनी सेना भीजने और युद्ध करने के लिए कई राज्यों के राजा आफर करते हैं लेकिन वह इसे मर्यादा के बिरुद मानते हैं लेशमर कह होता है तेरे ही भरोसे हैं हम तेरे ही सहारे दुविदा की घड़ी में मन तुझको ही पुकारे तेरे ही बल से हैं बल हमारा तू ही करेगा मंगल हमारा मंतरों से बढ़कर तेरा नाम जैसरी राम जैसरी राम राजा राम जैसरी राम राजा राम सबरी और राम के मिलन के ट्रेलर के अगले फ्रेम में युद्ध की तैयारियों के सीन दिखाया जाते हैं पहले सीन में हर्मान जी की सकती से परिशे करा जाता है उनको संजीवनी के लिए परबत उठाए उड़ते हुए दिखाया जाता है इसके बाद जंगल के जानवरों से बनी से न दिखाया जाती इसमें बंदर और भालू सामिल हैं अंगत को सिरी राम के दूद के रूम में सिरी लंका जाते दिखा जाता है वो मतशिता से मिलते हैं जहां ओ कहती हैं रागों ने मुझे पाने के लिए सिवधनश तोड़ा था अब उन्हें रावण का घमंट तोड़ना होगा अंगत को लं को सिरी राम और उनकी सेना ने लड़ा था उसका जो भी संदेश था उसे फिल्म में पूरी तरह दिखाने की कोशिस की गई है इसके लिए बेफेक्स और इस्पिसल विज्यूल एफेक्स का बेहतरिन इस्तिमाल किया गया है ओमरहुत और उनकी टेम ने इस मामले में एक का एक अलग पच्छ दिखाता है इसमें छमा से लेकर प्रतिशोत तक की असंग भाउनाएं छिपी होती हैं इसमें कई बिसमेकारी द्रस और छड़ हैं फिल्म में परभास सरत केलकर और मनोज मतंसिर की तिकड़ी का कमाल साफ नजरा रहा है मनोज के लिखे सब्द सरत की आ कर्स उन सभी गलतियों को सुधारा है जिसकी वज़े से लोग नाराज थे जितना संभो हो पाया है उन्होंने इसे वास्तुए दिखाने की कोशिश की है यही वज़े है कि कहा जा रहा है कि ट्रेलर अपनी गलतिया सुधार के मेकर्स ने अपने सारे पाप धो लिये हैं इस सेनन सिता के रोल में नज़राएंगी मूबी के लुक पोश्टर और टीजर की पहले से काफी चर्चा है ट्रेलर को सोसल मेडिया पर अच्छा रिस्पांस मिल रहा है यह फिल्म 16 जून को सिनेमा घरों में रिलिज होगी राम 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 की गूंच के साथ वह पल आही गया ज इसमे परभास राम करती सेनन सिता और सनी सिंग लश्मण और सैफली खानरावड के रोल में दिखेंगे ट्रेलर को सोसल मेडिया पर सांधार रिस्पांस मिल रहा है ट्रेलर को देखने के बाद फैंस जैसरी राम जैसरी राम के नारे लगा रहे हैं परभास फैंस ने अभी परभास राम के गाता दिखाई जाएगी जो मानों से भगवान बन गए जिनका जीवन मर्यादा का उत्साह था जिसके धरम ने अधरम का अहिंकार दोड़ा ट्रेलर में सिता हरड की जलक दिखी है राम सिता के प्रेम उनके वनमास के अलावा राम का लंका जाकर सिता को वापस लाने की कहानी दिखाई जाएगी राम रावड युद्ध के कुछ सीन दिखे हैं क्योंकि टीजर रिलीज के बार रावड साइब के लुक पर हंगा महुआ था इसलिए मेकशने टेलर में उनके लुक को सीक्रेट रखने की कोशिस की है आधिपुरुस पायन इंडिया फिल्म है ये हिंदी के अलावा कई भासाओं में रिलीज हो रही है मूबी मूवसल सेड़ भी अहम रोल में दिखेंगे हर्मान का रोल देवदत नागे कर रहे हैं ये पहली बार है जब परभास और करती की जोड़ी बनी है परदे पर उनकी फ्रेस पेरिंग देखने को मिलेगी दोनों साथ में अच्छे दिख रहे हैं तभी मीडिया में उनके लिंग अपस की भी खबरे हैं और हाला कि परभास करती द टीम पर उनके काम को चुराने का अरोप लगा था टीजर रिलीज होने के बाद मोवी में बेफेक्स की घटिया क्वाल्टी को लोगों ने आडे हांथों में लिया इंटरनेट पर धेरो में स्वायल हुए हैं लोगों की खराप पृत्किरिया के आदेपुरुष ट्रेलर मे बात करें तो काफी बदला हुआ है कई से इंसाइसे हैं कि आपको रोंग टे खड़े हो जाएंगे कुछ और चेंजर किये गए हैं जैसे सीता यानि कृति सैनन की मांग में सिंदूर नजरा रहा है सब के कपड़े भी पहले से काफी अलग हैं ये बदलाव इसलिए हुए है क्योंकि इससे पहले जब टीजर फिल्म का टीजर आया था तब लोगों ने इसका भी एफेक्स घटिया क्वाल्टी का लगा था कई लोगों ने राम से लेकर सीता तक के कपड़ों पर भी आपती जिता है थी अब सारे बदलाव करने के बाद फाइनली टेलर जारी कर दिया भासा में भी देख सकते हैं परभाज की इस फिल्म की एनाउसमेंट साल 2020 के एक अफेसियल मोशन पोस्टर के जरिये हुई थी इसका म्यूजिक अजय अतुल ने तयार किया है फिल्म का बज़र 700 क्रोड रुपे से ज्यादा बताया जा रहा है जो अब तक की सबसे महेंगी इंडियन मोवी है जब से मोवी बन रही थी तब से फैंस की बहुत सारी उम्मीदे जुड़ी हुई थी लेकिन जब 2 अक्टूबर 2020 को आदपुरुस का टीजर आया तो सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया इसके स्पिसल एफेक्ट को लेकर खोब अलोचना हुई फिल्म प पर भास की फिल्म आदपुरुस के टीजर के आने के बाद से सब्द बहुत चर्चा में है कहीं सैफली खान को रावड बनाये गए कहीं हिंदू देवी देवताओं के पहिनावे सहित कई बातों के लेकर फिल्म बिवादों में फश्ती ने जरा रही है दरसक कहीं रावड क की दाढ़ी के हिरावड के हैरिस्टाइल तो कहीं रावड के बिमान पुस्पक को लेकर जम कर इसकी निंदा कर रहे हैं लगबग 500 करोल लागत के इस फिल्म में भारी बेफेक्स का इस्तिमाल किया गया है जो कि लोगों को आकर सित नहीं कर पा रहा है इतने भारी बेफेक् पुरुस दो सब्दो आदी और पुरुस से मिलकर बना है आद पुरुस मोल पुरुस को कहा जाता है सबसे पहला पुरुस किसी वंस्या समराज की पहली कड़ी को आद पुरुस कहा जाता है जिससे किसी वंस की सुरुआत होती है इसका दूसरा आर्थ परमेस्वर से भी होत अभी तक रामाड में हम जिस स्री राम को सुनते या देखते आए हैं उनको मर्यादा पुरुसो तम दिखाया गया है जिसका मतलब होता है अपनी मर्यादा में रहने वाला और पुरुसो में सबसे उत्तम पुरुस स्री राम को एक आदर्स पुरुस के रूम में देखा जाता पूरिशों में सबसे उत्तम पूरुश स्री राम जी को ही कहा गया है लेकिन फिल्म में राम जी के युद्धा पच्छ को दर्शा आगया है फिल्म के निर्देशक ओम्राउत का कहना है कि पूरी रामैड को फिल्म में तीन घंटे में दर्शा नासंब हो था इसलिए अब उन्हें रामण का घंट टोड़ना होगा रामभक्त हनमान के सामने जानके द्वारा कहा गया समवाध ही आद पूरुश की कहानी का सेंट्रल थीम है बजपन से हम रामाड और रामलिलाओं में रागो द्वारा अन्याय पर न्याय की जीतवाली इस महान गाथा को देख ने सुनने के आदि हैं उसकी एक बहुत ही मजबूत चबी हमारे दिलों में बशती है ऐसी में उस चबी के साथ एकूरिमेंड में साउध morbंट में प्रतना जरूरी है कहानी के सुरुवात महारिस बालमी की रामाड कि तर्जपर ही होती है जहां राम-सिया-राम-गीद के ड्राव में राम और सीता का विवाह कई कई दोरा राजा दसरस से तीन वचन की मांग राम, सीता, लश्मण का बनवास, छोटे भाई भरत दोरा बड़े भाई की पादुगाएं ले जाना जैसे परसंग दरसा आए गये हैं। अंट की सरबादिक सुंदरी जानकी को अपरहत कर लाने को उकसाती है। जंगल में जानकी को एक सुड़ मरग दिखाए देता है, जिसे पाने के लिए वा लालाई थे। जानकी की इच्छा को पुरा करने के लिए रागों सुड़ मरग के पीछे दोड़ते हैं। इस बास से जान है कि वा महज रावड का एक छलावा है। से इसको अपने भाई रागों की मदद की गुहार सुनाई देती है। वा जानकी को लचमर रेखा पार ना करने की हिदायत देकर रागों की साहता के लिए निकल पड़ता है। और इधर रावड भिच्छा लेने के बहाने लियुद्ध, रामसेतु का बनना, हनमान दोरा संजिवनी बोटी का लाना, इंदरजीत और मेघनन वद जैसे परसंगों को भी समेटा गया है। आद पर उसके फष्ट लोकों काफे अलोचनाओं का सामना करना पड़ा था और उसके बाद उसमें काफे बदलाव किये गे। मगर मूल चीजे ज़स्ट की तस रह गई, इसमें कोई दोराय नहीं है कि बीफेक्स के मामले में फिल्म एक विजूल ट्रेट साबित होती है। मगर सीजी आई की खामिया रह गई, टू डी में बीफेक्स और सीजी आई का काम पर भावसाली नहीं है, जबकि 3D में अदमद सबसे बड़ी दिक्कत आती है स्क्रीन प्ले और डालॉक्स में, मनोज मतंसर के लिखे डालॉक में जहां रागह और रावड के चरित्र समरत हिंदी जैसे जानकी में मेरे प्राण बचते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी प्यारी है बोलते नजर आते हैं, वही दूसरी और बजरंग यानि द्याउदत और इंदरजीत यानि वतसल सेठ तेरी बाप की जलेबी बुगा का बगीच्च समझा है क्या जिसे समात बोलकर उपहास का पातर बन जाते हैं, निर्देसे कोमरत ने इसे माडन लुक देने के लिए रावड की लंका को ग्रेस क उसल लुक दिया है, जो रावड की सोने की चमचमाती लंका के विपरित हैरी पार्टर या गेम आप थ्रोंस के किले के तरह दिखते हैं, फिलम का तीन गंटे का रुन टाइम तब और खलने लगता है जब सिकंड हाम में कहानी सिर्फ बी एफेक्ट से सजे राम रावड के युद्ध में सिमट कर रहे जाती है, हाला कि इंट्रोल से पहले कहानी विज्वल एफेक्ट के साथ अच्छी लगती है, डिरेक्टर ने अहिलिया मेगानाद वद जिसे रामाड के कई परसंगों को छोड़ दिया है, बाली और सुग्रू के वान रो का बिसुद रूप दि दिया गया है, रावण को एक पिसाद जैसे जीओ की सवारी करते दिखाया गया है, उसके अस्त शस्त गेम आप थ्रोंस की याद दिलाते हैं, संचित अंकित बलहारा का बर्गराण्ड डिस्कोर दमदार है, मगर अजय अतुल के संगीत में गाने उतने कमार के नई बन पाय हैं, हाँ जैसिया राम, राजा राम और तू है सितल धारा सुनने में अच्छे लगते हैं, एक्टिंग के मामले में परभासने रागो को सीमित और मर्यादा प्रप्सोतम राम के रूम में ने भाया है, रावण के रूम में सैफली खान खोब जचते हैं, मगर डिजिटल ट पहचाने जाते हैं, बजरंग के रूम में देवदत्र ने अपनी सरित्र के सान नयाय किया है, इंदरजीत की भूमका में वसल सेट को अच्छा खासा स्क्रीन स्पेस मिला है, जिससे उन्होंने खुपसूरती से निभाया है, मंदोदरी के किरदार में सुनल चौहान कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, आग भी तेरे बाप की, तो चलेगी भी तेरे बाप की, ये ओ डालाग हैं जो हनमान रामण पुत्र मेगनात से कहते हैं, वही एक जिगा हनमान लंका लगाने की बात कहते हैं, जब हनमान असोक वाटिका पहुंचते हैं, तो धाकडा सुरू उन से कहता है कि क्या ये तेरी बुवा का बगीचा है तो अपनी जान से हाथ धोएगा जो आप मैं हनमान जी कहते हैं और मैं धकडा के धोँगा अब हनमान जी ऐसे डालाग बोलेंगे तो हाल में शीटिया उस वक्त जरूर बच जाएं मगर धीरे धीरे आपक इसके साथ जंगल में वर्मास काट रहे हैं सुन नखा की नाक में सेस ने बार चला दिया है राम सुन नफा के आगे हाथ जोडते हैं और सुन नफा लंकेश को जानकी की खुल सुर्ति के बारे में बताती है जानकी का अपरहड सबरी के बेर रागो बिजरंग का मिलन समुं सेतु से होती है फिल्म अपने आखरी स्राड युद्ध तक पहुंचती है अब इन स्विक्वेंस में बहुत सारी दिखते हैं लेकिन पहले कुछ आच्छाईयों के बात करते हैं फर्स्ट हाब में कई ऐसे सीन हैं जो गूंज बंस देते हैं जैसे राम और हनमान का मिलन रा स्री नामों का इस्तमाल किया गया है लचमर को सेस कहने का क्या आउचित था वही राम सीता में जो बात है वो रागव और जानकी के साथ नहीं आती बेगनात को इंदरजीत रावड को लंकेस कहे कर ही हर जिके संबोदित किया गया है जटायू एक गिद था मगर इस फिल्म म भी हारानी होती है सुन नखा जब मंदिरा पीते हुए मन्दुद्री से बात करती हैं तब ऐसा लगता है कि काकलेट पार्टी की दो महिलाए बात कर रही है इतना इनहीं रावड की हाइप हाई लंका में लिप्ट भी है फिल्म में ऐसे भी सीन है जो ना बालमिकी की रामार में हैं और ना तुलसिदास के राम्चिरत मानस में लचमर जब मुर्चित होते हैं तो हम सब ही को बता है कि बद सुसेड को बला जाता है मगर इस फिल्ब में संजीवनी के बारे में ना सिर्फ भिबीशड की पतनी बताती है बलकि इलाज भी वही करती है रामाड के एक परी फिल्म किसी एनिमेशन फिल्म जैसे लगती है जिसमें बेफेक्स की क्वाल्टी भी खराब है हन्मान जी का राम को पीट पर बिठा कर उड़ान रामड का वद मेगनात और कुमकड का वद ये सारे सुकंस आपको सिर्फ और सिर्फ निरास करेंगे अगर आप बच्चो रहना उससे भी दुश्कर है विशेशकार तब जब पिता राजा रहा हो भाई हर बात मानने को तयार रहता हो और पत्नी का सुक इसी में हो कि वह वही रहे जहां पत्ती की छाया रहे रामकथा मनुस को सहज होना सिखाती है ये यह भी सिखाती है कि तमाम धंसम पत्त सुक ऐस्वरी आद पाकर भी सरल बने रहना हो तो इसकी कुझी कहा है कुझी है समद्रसी इच्छा कचना ही हरसोक भय नहीं मनमा ही लेकिन सिनेमा को अब सरलता की मुडेर भी हांसल नहीं है वह इसी मुडेर पर बैठा कोवा बन चुगा है जिससे दादी बजपन में इस आज से दिन भर उड़ाय करती थी कि साध उसका काउं काउं करना किसी आने वाले की सूचना ही हो निर्देशक ओमराउत की नई फिल्म आदिपुरस भी मुडेर से आने वाली एक ऐसी ही आवाज है जो राम, सिता, लचमर, हनमान और रावड की कहानी नहीं है ये कहानी उन्होंने रागो जान की सेस, बजरंग और लंकेस की बुनी है इंट्रोल तक ही फिल्म सुन्दर कांड पार कर जाती है और उसके बाद का लंका कांड अपने आम में किसी कांड से कम नहीं है सिनेमा ये छुड के सहारे पौराडी कथाए कहने का इतिहाद भारत में भले ही सिनेमा जित पर हीरो सितारे परभाज जब अपनी नई फिल्म के साथ सिनेमा घरों तक पहुंचे हैं तो आम मूचो वाले राम ही बने हैं राम को जिस दिन राजा बनना था उसका महुरत नच्छत्रों की गरनाए करके ही निकाला गया गुरू बिसिष्ट जैसे ग्यानी ने महुरत नि दिसमन सिना में आकर मरडासन की इच किस्सा करने वाले सुसेड बैद का परसंग बिस्तार में देखे तो बड़े समाजिक परभावाला है लेकिन जिस समाजिक समरस्ता का पाठ राम ने पढ़ाया वह यहां उसके प्राकरमी परचार के परचपंच में खो गये हैं फिल्म आदिपुरस में राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बचते हैं लेकिन मर्यादा मुझे प्राणों से भी प्यारी है ये तो बस एक लाइन का परसंग है राम को मर्यादा पुरसोत्तम सिद्ध करने का जहां वारामड से युद्ध करने के लिए अध्धा की सेना नहीं लेकिर राम कथा के ऐसे धेरो परसंग है जो त्रेता युग में पुरसोत्तम को आदिपुरस बताय जाने का फिलम बनाने वालों का दावा मजबूत करने में उनके मदद कर सकते थे छोटा भाई जब हमेशा भाभी मा की सेवा और रच्छा में हित्यत पर रहता है तो ऐसे में बड़ा भाई अपने पतनी के सार्व मानी होने का समय भी निकाल पायega सोचना मुश्किल है लेकिन फिलम T-e Вас की है तो अरजी सिंग का गाना होना है और गाना होना है तो फिर कबीर सिंगो या राघो फिलम बनाने वालों का क्या फरक पड़ता है संगीत और इसके गीत देखने वाले मनोज मतंसर अब सुकला भी हो चुके हैं लेकिन राम कथा कि मनोटा का ध्यान रखने में वाच चुक गए हैं फिल्म देखने के बाद ये भी समझ आता है कि फिल्म के टीजर को लेकर मच्छे हो हले के बाद ओम रहुत ने इसमें कोई खास फिर बदल नहीं किय है टीजर में दिखे सारे ग्राफिक्स सारे इस्पिसल एफेक्ट और सारे किरदार हुबहु यहां उपस्तित हैं इस चक्कर में फिल्म भी जरूरत से ज्यादा कहीं लंबी हो गई है प्रभास कृति सेनन और सनी सिंग इस्टार फिल्म आद पुरुष की तुलना इसके पह गो चुके हैं उन्होंने उनके चेहरे की स्वमिता हर ली है होट और नाक उनके तीखे बनाए गए हैं और मिथला की राशकुमारी के जिस सौंधर को देख राम पुस्पवाट का में मोहित हुए उसकी छटा तक कृति सेनन की सौंधरता में नजर नहीं आती यही हाल को बली की तीसरी संस्क्रड ही ज्यादा नजर आये हैं मंगल भवन अमंगल हारी द्रबह सुदसरत अजर बिहारी राम सिया राम सिया राम जय जय राम रामाड की चौपाई के साथ अपने मंगल की कामना करते हुए फिल्म आद पुरुष के मेकर्स ने इसका बेहतरीन ट्र ये भारती सब्विता के तिहास की सबसे महान गाता रामाड को सिनेमाई साधर संधान जल्दी गई है हर किरदार को नए स्रिय से बहुत बारिकी से गढ़ा गया है जो कि धानमिक भावनाओं के अनकूल लगता है फिल्माद पुरुष के 3 मिनिट 19 सिकंड का ट्रेलर भगव कहते हैं वो बाहुबली फ्रेम प्रभास के किलदार से परचित कराते हैं कहते हैं एक कहानी है मेरे प्रभु स्री राम की उनकी जो मानों से भगवान बन गए जिनका जीवन था मर्यादा का उत्सो राम था रागो जिनके धर्म ने तोड़ दिया अधर्म का हैंकार गाथा उस रह गुनांदंद की यउग यग अंतर से जीवित और जागरत ते हैं कहानी है रामार की इस दौरान से राम सी राम सीताजी लशमड के किलदारों की ज्हलग दिखाई जाती है फिलम अबनेटरी करतिसिनन्न ने सीताजी और अबनेटा सनी सिंग निजजर ने लशमड का कुर्दार किया है इसके बार रामड का किर्दार कर रहे अबनेता साहिफली खान की आवाज गुछजती है वो कहते हैं भिच्छा भिच्छा देही भिच्छा यह रामड का सबसे अहम सीन है जब रामड सीता हरड yanकिड्रनाइप करता है इसके लिए मायावी हिरड का सहरा लेता है यही घटना रामाड में राम और रावड के बीच युद्ध का आधार है यहां रावड बने सैफली खान की जलग दिखाई जाती है उनके किरदार में बहुत सुधार किया गया है वरना टीजर में हाली बुड के किसी बिलन की तरह उनको दिखाया गया था लंबे बाल और दाढ़ी के साथ माते पर लाल टी का लगाए साधू के वेस में वो सम्मोहित करते हैं इसके बाद सीता हरड और रावड जटाई युद्ध की एक छोटी सी जलग दिखाया जाती है असोक वाटिका में निरास बैटी सीता जी की जलग भाव करने वाली है ट्रेलर के अगले फ्रेम में सिरीराम और सीता जी के बीच के अदभुत प्रेम को दिखाया गया है फ़ता चल चुका है कि रावड नहीं ये दूसा हश किया है उसके साथ अपनी सेना अं बिखने और युद्ध करने के लिए कई राजियों के राजा आफर करते है लेकिन वे इससे मर्यादा के बिरुद मानते है लशमर कहते हैं कि क्या उनको मर्यादा उनकी भावी मा के प्राणों से भी ज्यादा प्रिय है इस पर सिरी राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बचते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी ज्यादा प्रिय है इसके बाद भगवान स्री राम के नाम का जै घोस होता है तेरे ही भरोसे हैं हम, तेरे ही सहारे, दुविदा की घड़ी में मन तुझको ही पुकारे तेरे ही बल से हैं बल हमारा, तू ही करेगा मंगल हमारा मंतरों से बढ़कर तेरा नाम जैसरी राम, जैसरी राम, राजा राम, जैसरी राम, राजा राम सबरी और राम के मिलन के अदभुद छड़ को भी ट्रेलर में सामिल किया गया है रामाड में इस मिलन के जरिये समाजिक समानता का संदेज दिया गया था फिल्म में भी स्रीराम सबरी से कहते हैं हम जनम से नहीं करम से छोटे या बड़े होते हैं फिल्म के ट्रेलर के अगले फ्रेम में युद्ध की तैयारियों के सीन दिखाया जाते हैं पहले सीन में हरमान जी की सक्ती से परचे करा जाता है उनकों संघीवनी के लिए परबत उठाये उड़ते हुए दिखाया जाता है इसके बाद जंगल के जानौरों से बनी सेन दिखाया जाती है इसमें बंदर और भालू सάमिल हैं अंगत को सीरीराम के दूद के रूम में स्रीलंका जाते दिखाया जाता है वो मतसिता से मिलते हैं जहां हो कहती हैं रागों ने मुझे पाने के लिए सिवधनस तोड़ा था अब उन्हें रावण का घमंट टोड़ना होगा अंगत को लंका दहन करते हुए भी दिखाये गया है गार दो अहिंकार की छाती में बिजे भगवा धज स्री राम के इस उद् तरह दिखाने की कोसिस की गई है इसके लिए बेफेक्स और इस्पिसल विज्यूल एफेक्स का बेहतरिन इस्तिमाल किया गया है ओमरौत और उनकी टेम ने इस मामले में एक नई लगेर खींची है ये कहना अधिसोगत नहीं होगा भगवान राम की बिभिन भाउनाओ को च संग भाउनाएं छिपी होती हैं इसमें कई बिसमेकारी द्रस्य और छड़ हैं फिल्म में परभास सरत के लकार और मनोज मतंसिर की तिकड़ी का कमाल साफ नजरा रहा है मनोज के लिखे सब्द सरत की आवाज और परभास का ओरा इसे भभ भी बना रहा है बाहुबली के बा उन्होंने इसे वास्तुक दिखाने की कोशिच की है यही वज़े है कि कहा जा रहा है कि ट्रेलर अपनी गलतिया सुधार के मेकर्स ने अपने सारे पाप धो लिये हैं इसकी भभिता बड़े परदे अधिक दिखती है खासकर 3D में इसका एफेक्ट अलग ही नजर आने वाल है ट्रेलर को सोसल मेडिया पर अच्छा रिस्पांस मिल रहा है यह फिल्म 16 जून को सिनेमा घरों में रिलिज होगी राम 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 की गूंच के साथ वह पल आही गया जिसका मोबी लबर्स को बेसबरी से इंतिजार था बाहुबले एक्टर प्रभास की मचा ओंडेड फिल सांदार रिस्पांस मिल रहा है ट्रेलर को देखने के बाद फैंस जैसरी राम जैसरी राम के नारे लगा रहे हैं प्रभास फैंस ने अभी से फिल्म को सुपर डुपर हिट बता दिया है उनके मताबिक ये फिल्म इंडिया की सबसे बड़ी हिट बनेगी प्रभास को फैंस सिरी राम की कहानी बताते हैं फिल्म में उस रगुनंदर की गाता दिखाई जाएगी जो मानों से भगवान बन गए जिनका जीवन मर्यादा का उत्साह था जिसके धरम ने अधरम का अहिंकार दोड़ा ट्रेलर में सिता हरड की जलक दिखी है राम सिता के प्रेम उनके वनमास के अलावा राम का लंका जाकर सिता को वापस लाने की कहानी दिखाई जाएगी राम रावड युद्ध के कुछ सीन दिखे हैं क्योंकि टीजर रिलीज के बार रावड बने साहिप के लुक पर हंगाम हुआ था इसलिए मेकशने टेलर में उनके लुक को सीक्रेट रखने की कोसिस की है आधिपुरुस पायन इंडिया फिल्म है ये हिंदी के अलावा कई भासाओं में रिलीज हो रही है मुवी मुवसल सेड़ भी अहम रोल में दिखेंगे हरमान जी का रोल देवदत नागे कर रहे हैं ये पहली बार है जब परभास और करती की जोड़ी बनी है पर पुरुस का जब से मोशन पोस्टर सामने आया था तभी से फिल्म विवादों में थी सबसे पहले फिल्म के पोस्टर पर हंगा ममचा इसे कापी बताया गया एनिमेशन स्टूडियो वानर सेना स्टूडियो जने आधिपुरुस की टीम पर उनके काम को चुराने का अरोप लगया था टीजर रिलीज होने के बाद मोवी में बेफेक्स की घटिया क्वाल्टी को लोगों ने आड़े हांतों में लिया इंटरनेट पर धेरो मेम्स वायल हुए हैं लोगों की खराप पृत्किरिया के आधिपुरुस ट्रेलर में दिखाया गया है कि फिल्म की कहानी र चेंजर किये गए हैं जैसे सीता यानि कृति सैनन की मांग में सिंदूर नजरा रहा है सब के कपड़े भी पहले से काफी अलग हैं यह बदलाव इसलिए हुए हैं क्योंकि इससे पहले जब टीजर फिल्म का टीजर आया था तब लोगों ने इसका भी एफेक्स घटिया था कई लोगों ने राम से लेकर सीता तक के कपड़ों पर भी आपती जिता है थी अब सारे बदलाव करने के बाद फाइनली टेलर जारी कर दिया गया है ओम रहुत की डिरेक्शन में बनी आदिपुरस में परभास कृति सेनन सैपली खान सनी सिंग और वसल सेठ ने अहम भ खेसियल मोशन पोस्टर के जरिये हुई थी इसका म्यूजी का अजय अतुल ने तयार किया है फिल्म का बज़र साथ सो क्रोड रुपे से ज्यादा बताया जा रहा है जो अब तक की सबसे महेंगी इंडियन मुवी है जब से मुवी बन रही थी तब से ही फैंस की बहुत सार उम्मीदें जुड़ी हुई थी लेकिन जब 2 अक्टूबर 2022 को आदि पुरुष का टीजर आया तो सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया इसके स्पिसल एफेक्ट को लेकर खोब अलोचना हुई फिल्म पहले 11 अगस 2022 को रिलीज होने वाली थी लेकिन आमिर खान की लाल के टीजर के आने के बाद से सब्द बहुत चर्चा में है कहीं सैफली खान को रावड बनाये गए कहीं हिंदू देवी देवताओं के पहिनावे सहित कई बातों के लेकर फिल्म बिवादों में फस्ती ने जरा रही है दरसक कहीं रावड की दाढ़ी कहीं रावड के हेरिस् के इस्तिमाल को देख दर सके इसे कोई कार्टून फिल्म बता रहे हैं अब जब आदि पुरुस सब्द इतना चर्चा में हैं तो आए जानते हैं कि आदि पुरुस के बारे में कि ये क्या होता है आदि पुरुस आदि पुरुस दो सब्दों आदी और पुरुस से मिलकर ब उसी की संताने हैं जो एक सिरी राम भगवान बिश्डूई जी के आउतार थे अता फिल्म का टाइटल आधि पुरुष रखने का कारड या भी हो सकता है अभी तक रामाड में हम जिस सिरी राम को सुनते या देखते आये हैं उनको मर्यादा पुरुषो तम दिखाया गया है जिसका मतलब होता है अपनी मर्यादा में रहने वाला और पुरुषो में सबसे उत्तम पुरुष सिरी राम को एक आदर्स पुरुष के रूम में देखा जाता है पुरुषो में सबसे उत्तम पुरुष सिरी राम जी को ही कहा गया है लेकिन फिल्म में राम जी के रागों ने मुझे पाने के लिए सुधनुस तोड़ा था अब उन्हें रावण का घमन्ड टोड़ना होगा रामभक्त हन्मान के सामने जानके द्वारा कहा गया समवाध ही आद पुरुष की कहानी का सेंट्रल थीम है बजपन से हम रामाड और रामलिलाओ में रागो द्वारा अन्याय पर न्याय की जीतवाली इस महान गाथा को देखते सुनते और पढ़ते आए हैं ताना जी के लिए राष्टरी पुरुषकार पाच के ओमराओत ने निसंदे आज की जनरेशन के लिए इस महाकावी को भभ विजकल पर बड़े पर साकार किया है मगर वो या समझने में चूग गए की दसकों से हम जिस रामाड को देखने सुनने के आदी हैं उसकी एक बहुत ही मजबूत छबी हमारे दिलों में बचती है ऐसे में उस छबी के साथ एक्सपरिमेंट में साउधानी बरतना जरूरी है कहानी की सुरूआत महरिस बालमीक की रामाड की तरज पर ही होती है जहां राम सियाराम गीत के माध्यम से बैगड्राब में राम और सीता का बिवाह कहे कही दोरा राजा दसरस से तीन वचन की मांग, राम, सीता, लचमण का बनवास, छोटे भाई भरत दोरा बड़े भाई की पादुगाएं ले जाना जैसे परसंग दर्शाए गए हैं राजा यानि परभास अपने पतनी जानकी यानि कृती सिनन और सेस यानि सनी सिंग के साथ पिता के दिये गेवचनों का पलन करने के लिए वनवास काट रहे हैं उधर लंका में रावण की बहन अपनी कटी हुई नाक लेकर भाई लंका पती रावण यानि सैफली खान के पाह जाकर बिलाप करती है वा भाई को प्रतिसोध के लिए ब्रमांड की सरबादिक सुन्दरी जानकी को अपरहत कर लाने को उकसाती है जंगल में जानकी को एक सुर्ड मरग दिखाए देता है जिसे पाने के लिए वा लालाई थे जानकी की इच्छा को पुरा करने के लिए रागो सुर्ड मरग के पीछे डोडते हैं इस बास से अंजान है कि वा महज रावड का एक छलावा है से इसको अपने भाई रागो की मदद की गुहार सुनाई देती है वा जानकी को लचमर रेखा पार ना करने की हिदायत देकर रागो की साहता के लिए निकल पड़ता है और इधर रावड भिच्छा लेने के बहाने सादू का धारड करके सीता को हर ले जाता है बस उसके बार रागो दोरा सुग्रियो और हनमान की मदद से लंकेश का संहार ही कहानी का क्लाइमेक्स है इसके बीज में जटायू रावड का युद्ध, सबरी के बेर, बाली सुग्रियो का मल युद्ध, रामसेतू का बनना, हनमान दोरा संजिवनी बोटी का लाना, इंदरजीत और मेघनन वद जैसे परसंगों को भी समेटा गया है आद पर उसके फ़र्ष्ट लुकों काफे अलोचनाओ का सामना करना पड़ा था, और उसके बाद उसमें काफे बदलाओ किये गए, मगर मूल चीजे ज़स्ट की तस रह गई, इसमें कोई दोराय नहीं है कि बीफेक्स के मामले में फिल्म एक विजूल ट्रेट साबित होती है, मगर सीजी आई की खामिया रह गई, टू डी में बीफेक्स और सीजी आई का काम पर भावसाली नहीं है, जबकि 3D में अदमदार है, सबसे बड़ी दिक्कत आती है स्क्रीन पिले और डालॉग्स में, मनोज मतंसर के लिखे डालॉग में, जहां रागह और रावड के च जिचे समझा है क्या, जिसे समाद बोलकर उपहास का पातर बन जाते हैं, निर्देसे कोम रहुत ने इसे माडल लुक देने के लिए रावड की लंका को ग्रेस कौसल लुक दिया है, जो रावड की सोने की चमचमाती लंका के विपरित हैरी पाटर या गेम आप थ्रोंस के क ले कितरे दिखते हैं, फिल्म का तीन गंटे का रुन टाइम तब और खलने लगता है जब सिकंड हाम में कहानी सिर्फ बीएफेक्स से सजे राम रावड के युद्ध में सिमट कर रहे जाती है, हाला कि इंट्रोल से पहले कहानी विज्वल एफेक्ट के साथ अच्छी लग गया है, रावड को एक पिसाद जैसे जियो की सवारी करते दिखाया गया है, उसके अस्त अस्त गेम आप त्रोंस की याद दिलाते हैं, संचित अंकित बलहारा का बर्गराण डिस्कोर दमदार है, मगर अजय अतुल के संगीत में गाने उतने कमार के नई बन पाये हैं, अगर डिश्टल टेकनीक से उनकी कद काट को कुछ ज़्यादा ही विसालकाय दिखाया गया है, जानकी के रूम में करती से नन परफेक्ट रही है, खुबसूरल लगने के साथ साथ उन्होंने दमदार आभने किया है, मगर उन्हें उतना स्क्रीन इस्पेस नहीं मिल पाया ह लचमड के रूम में सनी सिंग मेवत तेजी नजर नहीं आती, जिसके लिए लचमड पहचाने जाते हैं, बजरंग के रूम में देवदत ने अपनी सरितर के सान नयाय किया है, इंदरजीत की भूमका में वसल सेट को अच्छा खासा स्क्रीन इस्पेस मिला है, जिससे उन्ह रामण पुत्र मेघनात से कहते हैं, वही एक जिगा हनमान लंका लगाने की बात कहते हैं, जब हनमान असोक वाटिका पहुंचते हैं, तो धाकडा सुरू उन्हें कि क्या ये तेरी बुगा का बगीचा है, तो अपनी जान से हाथ धोएगा, जो आप मैं हनमान जी कहते हैं, और मैं धकडा के धोँगा, अब हनमान जी ऐसे डालाग बोलेंगे, तो हाल में शीटिया उस वक्त जरूर बच जाएं, मगर धीरे धीरे आपको अहसास होगा कि आप जो उमीद लेकर आये थे, वो उमीद पूरी नहीं होगी, फिल्म के डालाग मनोज मतंसर ने लिखे हैं, और वो इस मेज के लिए जिम्मेदार हैं, फिल्म में दिखाया गया है कि रागो अपनी पतनी जानकी और भाई सेस के साथ जंगल में वर्वास काट रहे हैं, सुन नखा की नाक में सेस ने बार चला दिया है, राम सुन नफा के आगे हाँ जोडते हैं, और सुन नफा लंके में बहुत सारी दिखते हैं, लेकिन पहले कुछ अच्छाईयों के बात करते हैं, फर्ष्ट हाब में कई ऐसे सीन हैं जो गूंज बंप्स देते हैं, जैसे राम और हनमान का मिलन, राम सिया राम गाना और रामड का सियू जी के लिए गया गया गाना, ये कुछ सीन आपके राउंटे खड़े करने में कामयाब होते हैं, मगर फिल्म में इतनी दिक्टे हैं कि आप चाहा कर भी फिल्म से खुद को अटेच नहीं कर पाएंगे, पहली बात तो फिल्म में परचलित नाम ना इस्तमाल करते, उसके दूसरी नामों का इस्तमाल किया गया है, लचमर को से राम की फिलिंग कमाती है, उन्हें देकर बहुबली की याद जदा आती है, फिल्म के राच्छस किसी गेम के बिलन लगते हैं, राउंट में घिनाद भी भी सड़ का लुग देख कर भी हारा नहीं होती है, सुन नखा जब मंदिरा पीते हुए मंदुदरी से बात करती हैं तब ऐसा लगता है कि काकलेट पार्टी की दो महिलाएं बात कर रही हैं, इतना ही नहीं राउंट की हाई फाई लंका में लिप्ट भी है, फिल्म में ऐसे भी सीन हैं जो ना बालमिकी की रामाड में हैं और ना तुलसिदास की रामचरित मानस में, लचमर जब मुर्शित हो बहुत बोरिंग है, लंबे लंबे सिर्फ बेफेक्स के स्विक्वेंस चल रहे हैं, जहां कोई डालॉग नहीं है, ऐसा लगता है कि किसी वीडियो गेम में हीरो और बिलन की लड़ाई चल रही है, पूरी फिल्म किसी एनिमेशन फिल्म जैसे लगती है, जिसमें बेफेक्स दिखाने की जरूरत नहीं है, इसे आप एक फिल्म के तौर पर भले देख ले, मगर रामार वाले सिरद्धा किसान ना देखे, इतने बड़े बजट में बनी ये फिल्म निरास जनक है, बहुत कठिन होता है, कठिन समय में भी सहज रहना, सरल बने रहना उससे भी दुशकर रहे, विशेशकार तब जब पिता राजा रहा हो, भाई हर बात मानने को तयार रहता हो, और पतनी का सुख इसी में हो, कि वह वही रहे जहां पती की छाया रहे, रामकथा मनुस्य को सहज होना सिखाती है, ये यह भी सिखाती है कि तमाम धंसम पत सुख, ऐस्षर आद पाक कोवा बन चुका है, जिससे दादी बजपन में इस आज से दिन भर उडाया करती थी, कि साथ उसका काउं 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 करना किसी आने वाले की सूचना ही हो, निर्देशक ओमरहुत की नई फिल्म आदिपुरस भी मुडेर से आने वाली एक ऐसी ही आवाज है, जो राम, सिता लचमर, हनमान और रावड की कहानी नहीं है, ये कहानी उन्होंने रागहो जान की सेस, बजरंग और लंकेस की बुनी है, इंट्रोल तक ही फिल्म सुन्दर कांड पार कर जाती है, और उसके बाद का लंका कांड अपने आप में किसी कांड से कम नहीं है, सिनेमा ये छुड क की जलक वही से निकली तेलगू में बनी राम का था में राम मोचो के साथ नज़र आए और अब तेलगू के तथाकतित सुपर हीरो सितारे परभाज जब अपनी नई फिल्म के साथ सिनेमा घरों तक पहुंचे हैं तो आम मुचो वाले राम ही बने हैं राम को जिस दिन राजा बनना था उसका महुरत नचत्रों की गर्णाय करके ही निकाला गया गुरू बिसिष्ट जैसे ग्यानी ने महुरत निकाला लेकिन वहें महुरत राजा दसरत के मरड़ और राम के वनवास का कारण बना राम कथा ऐसी ही छोटी छोटी अन्भूतियों की कहानी है ये अन्भूतिया कभी केवट परसंग में दिखती हैं कभी सबरी के जूटे बेर में तो कभी राम और हनुमान के मिलन में दिसमन सेना में आकर मरड़ासन की चिकिस्सा करने वाले सुसेड बैद का परसंग बिस्तार में देखे तो बड़े समाजिक परभावाला है लेकिन जिस समाजिक समरस्ता का पाठ राम ने पढ़ाया वह यहां उसके प्राकर्मी परचार के परचपंच में खो गये हैं फिल्म आदपुरुस में राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बचते हैं लेकिन मर्यादा मुझे प्राणों से भी प्यारी है ये तो बस एक लाइन का परसंग है राम को मर्यादा प्रसोत्म सिद्ध करने का जहां वह रामट से युद्ध करने के लिए अध्धा की सेना नहीं चाहते हैं लेकिन राम कथा कि ऐसे धेरों परसंग है जो त्रेता यूग में प्रसोत्म को आदिपुरुस बताय जाने का फिल्म बनाने वालों का दावा मजबूत करने में उनके मदद कर सकते थे छोटा भाई जब हमेशा भाभी मा की सेवा और रच्छा में ही ततपर रहता है तो ऐसे में बड़ा भाई अपनी पतनी के सार रुमानी होने का समय भी निकाल पाएगा सोचना मुश्किल है लेकिन फिल्म टी सिरीज की है तो अरची सिंग का गाना होना ही है और गाना होना है तो फिर कबीर सिंग ہوया रागो फिल्म बनाने वालों का क्या फर्क पड़ता है संगीत और इसके गीतों के साथ ही इसके समवाद भी फिल्म आदपुरुस की बड़ी बिफलता है इस तरह की कथाओं के लेखन में जो सहस्ता और सुरलता बिचारों को चाहिए वाद इसके समवादों में है नहीं हालाकि समवाद लिखने वाले मनोज मतंसर आप सुकला भी हो चुके हैं लेकिर राम कथा के मनोटा का ध्यान रखने में वाच चुक गए हैं फिल्म देखने के बाद ये भी समझाता है कि फिल्म के टीजर को लेकर मच्चे हो हले के बाद ओम्राउत ने इसमें कोई खास फिर बदल नहीं किया है टीजर में दिखे सारे ग्राफिक्स, सारे इस्पिसल एफेक्ट और सारे किरदार हुब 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 यहां उपस्तित हैं इस चक्कर में फिल्म भी जरूरत से ज़्यादा कहीं लंबी हो गई है प्रभास कृति सेनन और सनी सिंग इस्टार फिल्म आदपरश की तुलना इसके पहले हिंदी में रिलेज होचिकी राम का थाओ खास कर रामानंद सागर के धारवाहिक रामाड से जरूर होगी और जब यह तुलना होगी तो सबसे पहली खामी जो इस फिल्म की लोगों को दिखेगी हुआ है फिल्म में जानकी बनी कर्ति सेनन उनके चेहरे पर जो भी करतिम प्रियोग हो चुके हैं उन्होंने उनके चेहरे की स्वमिता हर ली है होट और नाक उनके तीखे बनाए गए हैं और मिथला की राशकुमारी के जिस सौंधर को देख राम पुस्पवाट का में मोहित हुए उसकी छटा तक कर्ति सेनन की वह पूरे फिल्म में बाहुबली की तीसरी संस्क्रण ही ज़्यादा नजराये हैं। जरिये भारती सब्विता के तिहास की सबसे महान का थारामार को सिनेमाई साधर संधान जल्दी गई है। हर किरदार को नए स्रिय से बहुत बारिकी से गढ़ा गया है जो कि धानमिक भाउनाओं के अनकूल लगता है। फिलमाद पुरिस के 3 मिनिट 19 सिकंड का ट्रेलर भग भगवान बनने की कहानी कहते हैं वो बाहुबली फ्रेम प्रभास के किलदार से परचित कराते हैं कहते हैं एक कहानी है मेरे प्रभु स्री राम की उनकी जो मानों से भगवान बन गए जिनका जीवन था मर्यादा का उतसो राम था रागो जिनके धरम ने तोड़ दिया अध बिच्छा बिच्छा देही भिच्छा ये रामड का सबसे अहम सीन है जब रामड सीता हरड यानि किड्रनेप करता है इसके लिए मायावी हरड का सहरा लेता है यही घटना रामड में राम और रामड के बीच युद्ध का आधार है यहां रामड बने सैफली खान की ज़लग दिखाय जाती है उनके किरदार में बहुत सुधार किया गया है वरना टीजर में हाली बुड के किसी बिलन की तरह उनको दिखाय गया था लंबे बाल और दाढ़ी के साथ माते पर लाल टी का लगाए साधू के वेस में वो सम्मोहित क प्रेम को दिखाया गया है अभी तक रामाड पर जितने भी सीरियल या फिल में बनी हैं उनमें प्रेम पच्छ पर कभी इतने बिश्तार से परकास्ट नहीं डाला गया है और मरौत ने इस पच्छ को सामिल करके साहस का काम किया है क्योंकि स्रीराम को तो लोग मर्यादा बिर्द मानते हैं लचमर कहते हैं कि क्या उनको मर्यादा उनकी भावी मा के प्राणों से भी ज्यादा प्रिय है इस पर स्रीराम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बचते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी ज्यादा प्रिय है इसके बाद भगवान स्रीराम के नाम का जैगोस होता है तेरे ही भरोसे हैं हम तेरे ही सहारे दुविदा की घड़ी में मन तुझको ही पुकारे तेरे ही बल से हैं बल हमारा तू ही करेगा मंगल हमारा मंतरों से बढ़कर तेरा नाम जैसरी राम जैसरी राम राजा राम जैसरी राम राजा राम सबरी और राम के मिलन के अदभुद छड़ को भी ट्रेलर में सामिल किया गया है रामाड में इस मिलन के जरिये समाजिक समानता का संदेज दिया गया था फिल्म में भी स्तरी राम सबरी से कहते हैं हम जनम से नहीं करम से छोटे या बड़े होते हैं फिल्म के ट्रेलर के अगले फ्रेम में युद्ध की तैयारियों के सीन दिखाय जाते हैं पहले सीन में हर्मान जी की सक्ती से परशे करा जाता है उनको संजीवनी के लिए परबत उठाए उड़ते हुए दिखाय जाता है इसके बाद जंगल के जानवरों से बनी सेना दिखाय जाती है इसमें बंदर और भालू सामिल है अंगत को सिरी राम के दूद के रूम में सिरी लंका जाते दिखाय जाता है वो मतशिता से मिलते हैं जहां ओ कहती है रागों ने मुझे पाने के लिए सिवधनस तोड़ा था अब उन्हें रावण का घमंट टोड़ना होगा अंगत को लंका दहन करते हुए भी दिखाय गया है गाड़ दो अहिंकार की छाती में बिजे भगवा धच सिरी राम के इस उद्वेस के साथ युद का बिगल बच जाता है राम की सेना लंका पर चड़ाई कर देती है बुराई पर अच्छाई की जीद के लिए हुई इस लड़ाई को सिरी राम और उनकी सेना ने लड़ा था उसका जो भी संद्वेस था उसे फिल में पूरी तरह दिखाने की कोशिस की गई है इसके लिए बेफेक्स और इस्पिसल बिजूल एफेक्स का बेहतरिन इस्तिमाल किया गया है और मरहुत और उनकी टेम ने इस मामले में एक नई लगीर खींची है ये कहना अधिसोगत नहीं होगा भगवान राम की बिभिन भावनाओं को चित्रित करने के लिए परियुक्त भासा और सब्दों का चेहन साधानी से किया गया है जब वो अक्रोधित होते हैं बिनम्र होते हैं प्यार करते हैं तो हर सम्वाद उनके बिक्तित का एक अलग पच्छ दिखाता है इसमें च्छमा से लेकर प्रतिशोद तक की असंग भावनाएं छिपी होती हैं इसमें कई बिसमेकारी द्रस और छड़ हैं फिल्म में परभास सरद केलकर और मनोज मतंसिर की तिकड़ी का कमाल साफ नजरा रहा है मनोज के लिखे सब्द सरद की आवाज और परभास का ओरा इसे भभ भी बना रहा है बाहुबली के बाद दूसरी बार सरद पायन इंडिया सोपस्टार परभास के लिए अपनी आवाज दे रहे हैं निश्चित तोर पर इसका फायदा मिलने वाला है सबसे बड़ी बात इस फिल्म के मेकर्स उन सभी गलतियों को सुधारा है जिसकी वज़े से लोग नाराज थे जितना संभो हो पाया है उन्होंने इसे वास्तुए दिखाने की कोशिश की है यही वज़े है कि कहा जा रहा है कि ट्रेलर अपनी गलतिया सुधार के मेकर्स ने अपने सारे पाप धो लिये हैं इसकी भब्विता बड़े परदे अधिक दिखती है खासकर 3D में इसका इफेक्ट अलग ही नजर आने वाला है परभास की मच आउंटेड फिलम आदपुरुस का ट्रेलर रिलिज हो गया है इसमें भगवान सिरी राम के रोल में दिखेंगे करती सेनन सिता के रोल में नजर आएंगी मूबी के लुक पोस्टर और टीजर की पहले से काफी चर्चा है ट्रेलर को सोसल मेडिया पर अच्छा रिस्पांस मिल रहा है ये फिलम 16 जून को सिनेमा घरों में रिलिज होगी राम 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 की गूंच के साथ वह पल आही गया जिसका मूबी लबर्स को बेसबरी से इंतिजार था बाहुबली एक्टर प्रभास की मचा ओंडेट फिलम आधि पुरुष का ट्रेलर रिलिज हो गया है राम का थपर आधारित डारेक्टर ओमराउत की ये बिग बजट मूबी 16 जून को रिलिज होगी इसमें प्रभास राम, कृती से नंसीता और सनी सिंग, लश्मण और सैफली खान रावड के रोल में दिखेंगे ट्रेलर को सुसल मीडिया पर सांधार रिस्पॉंस मिल रहा है ट्रेलर को देखने के बाद फैंस जैसरी राम, जैसरी राम के नारे लगा रहे हैं प्रभास फैंस ने अभी से फिल्म को सुपर डूपर हिट बता दिया है उनके मताबिक ये फिल्म इंडिया की सबसे बड़ी हिट बनेगी प्रभास को फैंस ने मेगा इस्टार बताया है यूजज का कहना है फिल्मे परभास राम के कारेक्टर को निभा नहीं रहे बलकि जी रहे हैं राम जिलित मानिश की चौपाई से सुरू होता है ट्रेलर जहां हनमान अपने रागों का गुडगान कर रहे हैं वो अपने परभू सिरी राम की कहानी बताते हैं फिल्म में उस रगुनंदर की गाता दिखाई जाएगी जो मानों से भगवान बन गए जिनका जीवन मर्यादा का उत्साह था जिसके धरम ने अधरम का अहिंकार दोड़ा ट्रेलर में सिता हरड की जलक दिखी है राम सिता के प्रेम उनके वनमास के अलावा राम का लंका जाकर सिता को वापस लाने की कहानी दिखाई जाएगी राम रावड युद्ध के कुछ सीन दिखे हैं क्योंकि टीजर रिलीज के बार रावड बने साइप के लुक पर हंगा महुआ था इसलिए मेकशने टेलर में उनके लुक को सीक्रेट रखने की कोशिस की है आधिपुरुस पायन इंडिया फिल्म है ये हिंदी के अलावा कई भासाओं में रिलीज हो रही है मूबी मूवसल सेड़ भी अहम रोल में दिखेंगे हर्मान जी का रोल देवदत नागे कर रहे है ये पहली बार है जब परभास और करती की जोड़ी बनी है परदे पर उनकी फ्रेस पेरिंग देखने को मिलेगी दोनों साथ में अच्छे दिख रहे हैं तभी मीडिया में उनके लिंग अप्स की भी खबरे हैं और हाला कि परभास करती दोनों ने अफैर की खबरों को गलत बताया है आदपुरुष का जब से मोशन पोस्टर सामने आया था तभी से फिलम विवादों में थी सबसे पहले फिलम के पोस्टर पर हंगा ममचा इसे कापी बताया गया एनिमेशन स्टूडियो वानर सेना स्टूडियोस ने आदपुरुष की टीम पर उनके काम को चराने का आरोप लगया था टीजर रिलीज होने के बाद मोवी में बेफैक्स की घटिया क्वाल्टी को लोगों ने आडे हांथों में लिया इंटरनेट पर धेरो मेम्स हुआ रिल हुए हैं लोगों की खराप पृतिकिरिया के आदपुरुष ट्रेलर में दिखाया गया है कि फिल्म की कहानी रामाड़ पर बेश्ट है भगवान राम का बनवास जाना सीता से बिशरना हरमान जी का सीता की खोश करना और सबसे आखर में लंकेश की जलक खौपनाक देखने को मिली है अगर बिएफेक्स की बात करें तो काफी बदला हुआ है कई से इनसा ऐसे हैं कि आपको रोंग टेक खड़े हो जाएंगे कुछ और चेंज़ेस किये गए हैं जैसे सीता यानि किरती सेनन की मांग में सिंदूर नजरा रहा है सबके कपड़े भी पहले से काफी अलग हैं ये बदलाव इसलिए हुए हैं क्योंकि इससे पहले जब टीजर फिल्म का टीजर आया था तब लोगों ने इसका भी एफेक्स घटिया क्वाल्टी का लगा था कई लोगों ने राम से लेकर सीता तक के कपड़ों पर भी आपती जटाए थी अब सारे बदलाव करने के बाद फाइनली टेलर जारी कर दिया गया है ओम रहुत की डियरेक्शन में बनी आदिपुरुस में परभास कृति सेनन, सैपली खान, सनी सिंग और वसल सेठ ने एहम भूमकाय निभाई है ये मुबी 16 जून 2030 को थेटर्स में 3D में वर्ल्ड वाइट रिलीज हो रही है आप इसे हिंदी के लावा तेलगू, तमिल, कन्नड और मलियालम भासा में भी देख सकते हैं परभास की इस फिल्म की एनाॉसमेंट साल 2020 के एक अफेसियल मोसन पोस्टर के जरिये हुई थी इसका म्यूजिक अजय अतुल ने तयार किया है फिल्म का वजड़ 700 क्रोड रुपे से ज्यादा बताया जा रहा है जो अब तक की सबसे महेंगी इंडियन मोवी है जब से मोवी बन रही थी तब से फैंस की बहुत सारी उम्मीदे जुड़ी हुई थी लेकिन जब 2 अक्टूबर 2022 को आदि पुरुष का टीजर आया थो सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया इसके स्पिसल एफेक्ट को लेकर खोब अलोचना हुई फिल्म पहले 11 अगश 2022 को रिलीज होने वाली थी लेकिन आमिर खान की लाल सिंग जड़ा की वज़े से इसे पोस्ट पॉन कर दिया गया था इसके बाद बिजूल एफेक्ट पर फिर से काम करने के लिए इसकी रिलीज में तनी देरी हो गई आदपुरुस हाल ही में परभास की फिल्म आदपुरुस के टीजर के आने के बास सब्द बहुत चर्चा में है कहीं सैफली खान को रावड बनाये गए कहीं हिंदू देवी देवताओ के पहिनावे सहित कई बातों के लेकर फिल्म बिवादों में फस्ती ने जरा रही है दरस्व सैफली खान को रावड का रोल करते देखने रास हैं दरसक कही रावड की दाढ़ी कही रावड के हेरिस्टाइल तो कहीं रावड के बिमान पुस्पक को लेकर जम कर इसकी निंदा कर रहे हैं। लगबग 500 करोल लागत के इस फिल्म में भारी बेफेक्स का इस्तिमाल किया गया है जो कि लोगों को आकर सित नहीं कर पा रहा है। वन्स की सुरुआत होती है। इसका दूसरा आर्थ परमेस्वर से भी होता है। क्योंकि संपोर्ष ट्रेष्ट को बनाने वाला इस स्वर ही है जो सभी जिव उसी की संताने हैं। जोग स्री राम भगवान बिश्डुई जी के आउतार थे अता फिल्म का टाइटल आधि परुष रखने का कारड़ या भी हो सकता है। अभी तक राम भगवान में हम जिस स्री राम को सुनते या देखते आए हैं उनको मर्यादा पुरुष तम दिखाया गया है। जिसका मतलब होता है अपनी मर्यादा में रहने वाला और पुरुषों में सबसे उत्तम पुरुष स्री राम जी को ही कहा गया है। कर रावड वद्तक का कांठी इस से इसमें चित्रित किया गया है फिल्म अगले साल बारा जनुवरी को रिलीज होने वाली थी रागों ने मुझे पाने के लिए सुधनुस दोड़ा था अब उन्हें रावड का घमन टोड़ना होगा रामभक्त हनमान के सामने जानके द्वारा कहा गया समवाध ही आद पृष की कहानी का सेंट्रल थीम है बजपन सेम रामाड और रामलिलाओ में रागों द्वारा अन्य भब भी इसकल पर बड़े पर साकार किया है मगर वो या समझने में चूग गए कि दसकों सेम जिस रामाड को देखने सुनने के आदी है उसकी एक बहुत ही मजबूत छबी हमारे दिलों में बचती है ऐसे में उस छबी के साथ एक्सपरिमेंट में साओधानी बरतना जरूर कहानी की शुरुवात महरिश बालमीक की रामाड की तर्ज पर ही होती है जहां राम सिया राम गीत के माध़ं से बैकड्रॉब में राम और सीता का बिवाह कएकई दोरा राजा दसरस से तीन वचन की मांग राम शीता लचमर का बनवास छोटे भाई भरत दोरा बड़े रागो यानि परभास अपने पतनी जानकी यानि कृति सिनन और सेश यानि सनी सिंग के साथ पिता के दिये गेवचनों का पलन करने के लिए वनवास काट रहे हैं उधर लंका में रावण की बहन अपनी कटी हुई नाक लेकर भाई लंका पती रावण यानि सैफली खान के पाह जाकर बिलाप करती है वा भाई को प्रतिसोध के लिए ब्रमांड की सरबादिक सुन्दरी जानकी को अपरहत कर लाने को उकसाती है जंगल में जानकी को एक सुर्ड मरग दिखाए देता है जिसे पाने के लिए वा लालाई थे जानकी की इच्छा को पुरा करने के लिए रागो सुर्ड मरग के पीछे डोडते हैं इस बास से अंजान है कि वा महज रावण का एक छलावा है से इसको अपने भाई रागो की मदद की गुहार सुनाई देती है वा जानकी को लचमर रेखा पार ना करने की हिदायत देकर रागो की साहता के लिए निकल पड़ता है और इधर रावण भिच्छा लेने के बहाने सादू का धारड करके सीता को हर ले जाता है बस उसके बार रागो दोरा सुग्रियो और हनमान की मदद से लंकेश का संहार ही कहानी का क्लाइमेक्स है इसके बीज में जटायू रावण का युद्ध, सबरी के बेर, बाली सुग्रियो का मल युद्ध, रामसेतू का बनना, हनमान दोरा संजिवनी बोटी का लाना, इंदरजीत और मेगनन वद जैसे परसंगों को भी समेटा गया है आद पर उसके फ़र्ष्ट लुकों काफे अलोचनाओ का सामना करना पड़ा था, और उसके बाद उसमें काफे बदलाव किये गए, मगर मूल चीजे ज़स्कितस रह गई, इसमें कोई दोराय नहीं है कि बीफेक्स के मामले में फिल्म एक विजूल ट्रेट साबित होती है, मगर सीजी आई की खामिया रह गई, टू डी में बीफेक्स और सीजी आई का काम पर भावसाली नहीं है, जबकि 3D में अदमदार है, सबसे बड़ी दिक्कत आती है स्क्रीन पिले और डालॉग्स में, मनोज मतंसर के लिखे डालॉग में, जहां रागह और रावड के चरित उपहास का पातर बन जाते हैं, निर्देसे कोमराउत ने इसे माडन लुक देने के लिए रावड की लंका को ग्रेई स्कॉसल लुक दिया है, जो रावड की सोने की चमचमाती लंका के विपरित हैरी पाटर या गेम आप थ्रोंस के किले की तरह दिखते हैं, फिलम का 3 मेगानाद वल जिसे रामाड के कई परसंगों को छोड़ दिया है, बाली और सुग्रू के वानरो का बिसुद रूप दिया है, तो रावड के लुक कास्ट्यूम्स और उसके सस्त्रों को कुछ ज़्यादा ही मोडनाइज कर दिया गया है, रावड को एक पिसाद जैसे तलधारा सुनने में अच्छे लगते हैं, एक्टिंग के मामले में परभास ने रागो को सीमित और मर्यादा प्रिप्सोतम राम के रूप में ने भाया है, रावड के रूप में सैफली खान खोब जचते हैं, मगर डिश्टल टेकनीक से उनकी कद काट को कुछ ज़्यादा ही विसालकाई दिखाया गया है, जानकी के रूप में करती सेनन परफेक्ट रही है, खोबसूरल लगने के साथ साथ उन्होंने दमदार आभने किया है, मगर उन्हें उतना स्क्रीन स्पेस नहीं मिल पाया है, लचमड के रूप में सनी सिंग मेवत तेजी नजर नहीं आती, जिसके लेले समर्ग पहचाने जाते हैं, बजरंग के रूप में देवदत ने अपनी सरित्र किसान नयाय किया है, इंदरजीत की भूमका में वसल सेट को अच्छा खासा स्क्रीन स्पेस मिला है, जिससे उन्होंने खुबसूरती से निभाया है, मंदोदरी के किरदार में जोहान महजदो सीन में निजराती हैं, कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, आग भी तेरे बाप की, तो चलेगी भी तेरे बाप की, ये ओ डालाग हैं जो हनमान रामण पुत्र मेगनात से कहते हैं, वही एक जिगा हनमान लंका लगाने की बात कहते हैं, जब हनमा जी ऐसे डालाग बोलेंगे तो हाल में शीटिया उस वक्त जरूर बच जाएं मगर धीरे धीरे आपको ऐसास होगा कि आप जो उमीद लेकर आये थे वो उमीद पूरी नहीं होगी फिल्म के डालाग मनोज मतंसर ने लिखे हैं और वो इस मेज के लिए जिम्मेदार हैं फिल्म लंकेश को जानकी की खुल सूर्ति के बारे में बताती है जानकी का अपरहड सबरी के बेर रागो बिजरंग का मिलन समुंद्र सेतु से होतो है फिल्म अपने आखरी स्रड युद्ध तक पहुंचती है अब इन स्विक्वेंस में बहुत सारी दिखते हैं लेकिन पहले गूंज बंप्स देते हैं जैसे राम और हनमान का मिलन राम सिया राम गाना और राउड का सिव जी के लिए गया गया गाना ये कुछ सीन आपके राउंटे कड़े करने में कामयाब होते हैं मगर फिल्म में इतनी दिक्टे हैं कि आप चाहा कर भी फिल्म से खुद को राम की के साथ नहीं आती बेगनात को इंदरजीत राउड को लंकेस कहकर ही हर जिके संबोदित किया गया है जटायू एक गिद्ध था मगर इस फिल्म में बास दिखाया गया है परभास को देखकर सिरी राम की फिलिंग कमाती है उन्हें देखकर बहुबली की याद जदा भी है फिल्म के राच्छस किसी गेम के बिलन लगते हैं राउड में घिनात भीवी सड़ का लुग देखकर भी हारा नहीं होती है सुन नखा जब मंदिरा पीते हुए मंदुद्री से बात करती है तब ऐसा लगता है कि काकलेट पार्टी की दो महिलाएं बात कर रही है इतन इस फिल्म में संजीवनी के बारे में ना सिर्फ भीवी सड़ की पतनी बताती है बलकि इलाज भी वही करती है रामाड के एक एक सीन से लोगों की भावनाएं जुड़ी है जिनें आहत करने की जरूरत नहीं थी युद्ध का स्विक्वेंस बहुत बोरिंग है लंबे लंब पीट पर बिठा कर उड़ान रामड का वद मेगनात और कुमकर का वद ये सारे सुकंस आपको सिर्फ और सिर्फ निरास करेंगे अगर आप बच्चों को हिंदु महाकावी के बारे में जनकरी दिना चाहते हैं तो उन्हें आद पुरुष दिखाने की जरूरत नहीं है इसे आप एक फिलम के तौर पर भले देख ले मगर रामाड वाले सिरद्धा किसान ना देखे इतने बड़े बजट में बनी ये फिलम निरास जनक है बहुत कठिन होता है कठिन समय में भी सहज रहना सरल बने रहना उससे भी दुशकर है विशेशकार तब जब पिता राजा रह रहता हो बाई हर बात मानने को तयार रहता हो और पतनी का सुख इसी में हो कि वह वही रहे जहां पती ये रामकथा मनुस्री को सहज होना सिखाती है ये यह बहुत बहुत कि इस तमाम धनसंपत शुख ऐसुरी आधि पाकर भी सरल बने रहना हो तो इसकी कुividad को है कुझी है समद्रसी इच्छा कचना ही हरसोक भय नहीं मनमा ही लेकिन सिनेमा को अब सरलता की मुडेर भी हांसल नहीं है वा इसी मुडेर पर बैठा कोवा बन चुगा है जिसे दादी बजपन में इस आज से दिन भर उड़ाया करती थी कि साथ उसका काउं काउं करना किसी आने वाले की सूचना ही हो निर्देशक ओमरहुत की नई फिल्म आदिपुरस भी मुडेर से आने वाली एक ऐसी ही आवाज है जो राम, सिता, लचमर, हनमान और रावड की कहानी नहीं है ये कहानी उन्होंने रागाओ जान की सेस, बजरंग और लंकेस की बुनी है इंट्रोल तक ही फिल्म सुन्दर कांड पार कर जाती है और उसके बाद का लंका कांड अपने आप में किसी कांड से कम नहीं है सिनेमा ये छूड के सहारे पौराडी कथाए कहने का इतिहाद भारत में भले ही सिनेमा जितना ही पुराना है पहली राम कथा जब पर उतारी तो राम और सिता दोनों की किलदार एक ही कलाकार ने भाए राम की सौमिता की जलक वही से निकली तेलगू में बनी राम कथा में राम मोचो के साथ नजर आए और अब तेलगू के तथाकतित सुपर हीरो सितारे परभाज जब अपनी नई फिल्म के साथ सिनेमा घरों तक पहुँचे हैं तो आप मोचो वाले राम ही बने हैं राम को जिस दिर राजा बनना था उसका मोहूरत नच्चत्रों की गर्णाए करके ही निकाला गया गुरू बिसिष्ट जैसे ग्यानी ने मोहूरत निकाला लेकिन वहें मोहूरत राजा दसरत के मरण और राम के वनवास का कारण बना राम कथा ऐसी ही छोड़ी छोड़ी अन्भूतियों की कहानी है ये अन्भूतिया कभी केवट परसंग में दिखती है कभी सबरी के जूटे बेर में तो कभी राम और हनुमान के मिलन में दिसमन सेना में आकर मरणासन की चिकिस्सा करने वाले सुसेड बैद का परसंग बिस्तार में देखे तो बड़े समाजिक परभावाला है लेकिन जिस समाजिक समरस्ता का पार्ट राम ने पढ़ाया वह यहां उसके प्राकर्मी परचार के परचपंच में खो गए है फिल्म आदपुरस में राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बचते हैं लेकिन मर्यादा मुझे प्राणों से भी प्यारी है ये तो बस एक लाइन का परसंग है राम को मर्यादा पुरसोत्तम सिद्ध करने का जहां वारावण से युद्ध करने के लिए अध्धा की सेना नहीं चाहते हैं लेकिन राम कथा के ऐसे धेरो परसंग है जो त्रेता युग में पुरसोत्तम को आदपुरस बताय जाने का फिल्म बनाने वालों का दावा मजबूत करने में उनके मदद कर सकते थे छोटा भाई जब हमेशा भाभी मा की सेवा और रच्छा में हिततपर रहता है तो ऐसे में बड़ा भाई अपनी पतनी के सार्रोमानी होने का समय भी निकाल पाएगा सोचना मुश्किल है लेकिन फिल्म टी सिरीज की है तो अरची सिंग का गाना होना ही है और गाना होना है तो फिर कबीर सिंगो या रागो फिल्म बनाने वालों का क्या फरक पड़ता है संगीत और इसके गीतों के साथ ही इसके समवाद भी फिल्म आदपरुस की बड़ी बिफलता है इस तरह की कथाओं के लेखन में जो सहस्ता और सुरलता बिचारों को चाहिए वा इसके समवादों में है नहीं हाला कि समवाद लिखने वाले मनोज मतंसर अब सुकला भी हो चुके हैं लेकि राम कथा के मनोजा का ध्यान रखने में वाच चुक गए हैं फिल्म देखने के बाद ये भी समझाता है कि फिल्म के टीजर को लेकर मच्छे हो हले के बाद ओम रहुत ने इसमें कोई खास फिर बदल नहीं किया है टीजर में दिखे सारे ग्राफिक्स, सारे स्पिसल एफेक्ट और सारे किरदार हुबहु यहां उपस्तित हैं इस चकर में फिल्म भी जरूरत से ज़्यादा कहीं लंबी हो गई है प्रभास करती सेनन और सनी सिंग स्टार फिल्म आद पुर्श की तुलना इसके पहले हिंदी में रिलेज होची की राम कताओ खास कर रामानंद सागर के धारवाहिक रामाड से जरूर होगी और जब ये तुलना होगी तो सबसे पहली खामी जो इस फिल्म की लोगों को दिखेगी हुआ है फिल्म में जान की बनी करती सेनन उनके चेहरे पर जो भी करतिम प्रियोग हो चुके हैं उन्होंने उनके चेहरे की सुमिता हर ली है होट और नाक उनके तीखे बनाए गए हैं और मिथला की राशकुमारी के जिस सौंधर को देख राम पुस्पवाट का में मोहित हुए उसकी छटा तक करती सेनन की सुंधरता में नजर नहीं आती यही हाल परभास का है हिंदी में सरत किलकर की आवाज पर रिजर्ब लगा कर वह राम जैसा आभास तो गए पर उनके सरीर सौंधों में ना राम जैसा ओज है और ना राम जैसा तेज और ना ही राम जैसा परताब वह पूरे फिल्म में बाहुबली की तीसरी संस्क्रण ही ज़्यादा नजर आये हैं मंगल भवन अमंगल हारी द्रबह सुदसरत अजर बिहारी राम सिया राम सिया राम जै जै राम रामाड की चौपाई के साथ अपने मंगल की कामना करते हुए फिल्म आद पुरुष के मेकर्स ने इसका बेहतरीन ट्रेलर रिलीज कर दिया है फिल्म के टीजर और फ़र्ष्ट लूप पोश्टर में जो गलतिया की गई थी उन सभी को सुधारते हुए भवी सिनेमा की एक सांदार जलक दिखाई गई है इसके साथ ही पहले कभी नहीं देखेगे बी एफेक्स और इस्पिसल बिजूल एफेक्ट के जरिये भारती सभीता के तिहास की सबसे महान का थारा मैड को सिनेमाई सादर संधान जलती गई है हर किरदार को नए सिरे से बहुत बारिकी से गढ़ा गया है जो कि धार्मिक भाउनाओं के अनकूल लगता है फिलमाद पुरिस के 3 मिनिट 19 सिकंड का ट्रेलर भगवान हर्मान की आवाज के साथ सुरू होता है इस किरदार को मराठिय अभिनेता देव दतनाग ने किया है हर्मान जी एक गुफा में बैट कर ध्यान करते हुए हमें भगवान राम से परचित कराते हैं एक इनसान से भगवान बनने की कहानी कहते हैं वो बाहुबली फ्रेम प्रभास के किलदार से परचित कराते हैं कहते हैं एक कहानी है मेरे प्रभु स्री राम की उनकी जो मानों से भगवान बन गए जिनका जीवन था मर्यादा का उत्सो राम था रागो जिनके धर्म ने तोड़ दिया अधर्म का हैंकार गाथा उस रगुन इसके बार रामड का किरदार कर रहा है अबनेता साफली खान की आवाज गुंचती है वो कहते हैं भिच्छा भिच्छा देही भिच्छा ये रामड का सबसे अहम सीन है जब रामड सीता हरड यानि किड्रनैप करता है इसके लिए मायावी हरड का सहरा लेता है यही घटना रामड में राम और रामड के बीच युद्ध का आधार है यहां रामड बने साफली खान की ज़लग दिखाई जाती है उनके किरदार में बहुत सुधार किया गया है वरना टीजर में हाली बुट के किसी बिलन की तरह उनको दिखाय गया था लंबे बाल और दाढ़ी के राम और सिता जी के बीच के अधभुत प्रेम को दिखाया गया है अभी तक रामाड पर जितने भी सीरियल या फिल्में बनी हैं उनमें प्रेम पच्छ पर कभी इतने बिस्तार से परकास्ट नहीं डाला गया है और मरौत ने इस पच्छ को सामिल करके साहस का काम किया है क्य कई राज्यों के राजा आफर करते हैं लेकिन वेसे मर्यादा के बिरद्ध मानते हैं लचमर कहते हैं कि क्या उनको मर्यादा उनकी भावी मा के प्राणों से भी ज़्यादा प्रिय है इसके बाद भगवान सिरी राम के नाम का जैगोस होता है तेरे ही भरोसे हैं हम तेरे ही सहारे दविदा की घड़ी में मन तुझको ही पुकारे तेरे ही बल से हैं बल हमारा तू ही करेगा मंगल हमारा मंतरों से बढ़कर तेरा नाम जैसरी राम जैसरी राम राजा राम जैसरी राम राजा राम सबरी और राम के मिलन के अदभुद छड़ को भी ट्रेलर में सामिल किया गया है रामाड में इस मिलन के जरिये समाजिक समानता का संदेज दिया गया था फिल्म में भी स्थरी राम सबरी से कहते हैं हम जनम से नहीं करम से छोटे या बड़े होते हैं फिल्म के ट्रेलर के अगले फ्रेम में युद्ध की तैयारियों के सीन दिखाय जाते हैं पहले सीन में हरमान जी की सक्ती से परिशे करा जाता है उनको संजीवनी के लिए परबत उठाए उड़ते हुए दिखाय जाता है इसके बाद जंगल के जानवरों से बनी सेना दिखाय जाती है इसमें बंदर और भालू सामिल है अंगत को सिरी राम के दूद के रूम में सिरी लंका जाती दिखाय जाता है वो मतसिता से मिलते हैं जहां ओ कहती हैं रागों ने मुझे पाने के लिए सिवधनस तोड़ा था अब उन्हें रावण का घमंट तोड़ना होगा अंगत को लंका दहन करते हुए भी दिखाय गया है गाड़ दो अहिंकार की छाती में बीजे भगवा धच सिरी राम के इस उद्वेश के साथ युद्ध का बिगल बच जाता है राम की सेना लंका पर चड़ाई कर देती है बुराई पर अच्छाई की जीत के लिए हुई इस लड़ाई को सिरी राम और उनकी सेना ने लड़ा था उसका जो भी संदेश था उसे फिल्म में पूरी तरह दिखाने की कोशिस की गई है इसके लिए बेफेक्स और इस्पिसल बिजूल एफेक्स का बेहतरिन इस्तिमाल किया गया है ओमराउत और उनकी टेम ने इस मामले में एक नई लगीर खींची है ये कहना अधिसोगत दिन नहीं होगा भगवान राम की बिभिन भाउनाओ को चितरित करने के लिए परियुकत भासा और सब्दों का चेहन साधानी से किया गया है जब वा क्रोधित होते हैं बिनम्र होते हैं प्यार करते हैं तो हर सववाद उनके बिक्तित का एक अलग पच्छ दिखाता है इसमें च्छमा से लेकर प्रतिशोद तक की असंग भाउनाएं छिपी होती हैं इसमें कई बिसमेकारी द्रस और छड़ हैं फिल्म में परभास सरद केलकर और मनोज मतंसिर की तिकड़ी का कमाल साफ नजरा रहा है मनोज के लिखे सब्द सरद की आवाज और प्रभास का ओरा इसे भभ भी बना रहा है बाहुबली के बाद दूसरी बार सरद पैन इंडिया सूपस्टार प्रभास के लिए अपनी आवाज दे रहे हैं निश्चित तोर पर इसका फाइदा मिलने वाला है सबसे बड़ी बात इस फिल्म के मेकर्स उन सभी गलतियों को सुधारा है जिसके वज़े से लोग नाराज थे जितना संभो हो पाया है उन्होंने इसे वास्तु दिखाने की कोशिश की है यही वज़े है की कहा जा रहा है कि ट्रेलर अपनी गलतियों सुधार के मेकर्स ने अपने सारे पाप